So hello my dear travellers, कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है कि मस्त होंगे, झकास होंगे एज ऑलवेज। क्यों? क्योंकि आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी, है कि नहीं? और happy children's day to you all, love you all. हालांकि पता नहीं ये वीडियो अब तक कब तक पहुंचेगी, पर आज है तो विश करना तो बनता है। अब काम की बात, निक्को भैया आए हैं, क्या लेकर आए हैं? तो मैं लेकर आया हूं आपके लिए शेयर फॉरफीचर, यानी Forfeiture Of Shares, आखिरी पार्ट इस शहर का, इस जंगल का, जहां पर हम ये सीखेंगे कि अगर कोई व्यक्ति फेल हो जाए, कंपनी क्या करे भाई, पैसा तो कंपनी को चाहिए ना, तो फिर वो उस पर्सन से शेयर ले लेते हैं और उसको रीइश्यू करते हैं। तो एंट्रीज क्या होती हैं, क्या सिचुएशन बनती है, उसके बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं। तो बताइए, क्या तैयार हैं आप? मुझे उम्मीद है आप करेंगे हाँ जी हाँ जी हाँ जी, इसीलिए तो आए हैं। <laughs> चलिए तो फिर देखते हैं overview of forfeiture of share. पहले इसको समझेंगे क्या है इसमें क्या नहीं है, फिर जर्नल एंट्री जानेंगे इससे रिलेटेड, then illustrations करेंगे। ठीक है, आज कम से कम चार या पांच इलस्ट्रेशंस तो होंगे, मुझे पता तो है इतना तो। तो चलिए फिर स्टार्ट करें। तो देखिए, सबसे पहले कुछ चीजें समझने वाली हैं कि भैया यहां पर एक कंपनी है, ठीक है, कंपनी है भैया जी, कंपनी है भैया जी, कंपनी है भैया जी, इसमें खूब सारे दफ्तर हैं भैया जी, ठीक है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने पब्लिक को शेयर इशू किया। पब्लिक भी बहुत अच्छी थी, खूब प्यारी थी, ठीक है, खूब प्यारी थी। शेयर इशू किया इन्होंने, शेयर इशू किया। पब्लिक ने कहा अरे भैया जी आपने इशू कर दिया, आप ही का तो था इंतजार। तो पब्लिक ने भी शेयर यहां से ऐसे सब्सक्राइब कर लिए, ठीक है, सब्सक्राइब्ड, ओके कर लिए, कोई दिक्कत नहीं है। पर दिक्कत अब शुरू हुई, अलॉटमेंट एप्लीकेशन स्टेज पे तो कोई फेल नहीं हो सकता है ना, ये तो अपने को पता है। मिनिमम सब्सक्रिप्शन का क्राइटेरिया भी हमको पता है, उसके बाद ही आगे का प्रोसीजर होता है। तो जो भी फेल होगा वो अलॉटमेंट स्टेज से ही होगा, ठीक है। तो इसमें कोई कंफ्यूजन मत रखना, मुझे उम्मीद है आपको आया भी नहीं होगा। तो लेट सपोज उसने अलॉटमेंट के पैसे नहीं दिए, इनमें से किसी ने, जैसे मान लीजिए इन्होंने वन लाख इशू किया, इन लोगों ने वन पॉइंट टू लाख एक्सेप्ट कर लिया, सब कुछ मिल गया, ओवर ओवर सबका हमने एंट्रीज कर दी भैया। बट अलॉटमेंट के केस में मान लीजिए कोई वन थाउजेंड से फेल हो गया। अब हम इनसे कह रहे हैं भैया दे दो, भैया पैसे दे दो, भैया पैसे दे दो, नहीं दे रहे, कॉल में भी फेल हो गए, ठीक है, कॉल्स हैं तो कॉल्स में फेल हो गए, इसी अमाउंट से, मतलब इसी इसी नंबर ऑफ शेयर से, ठीक है। तो ये दोनों ऐड नहीं होंगे, <laughs> एक ही का आगे बढ़ रहा है। अब भैया अच्छा जरूरी है कि अलॉटमेंट से फेल हो? नहीं, इन दोनों में से किसी में भी फेल हो सकते हैं, या तो अलॉटमेंट में या फर्स्ट कॉल में या सेकंड कॉल में। एग्जाम्पल के लिए है कि भैया कॉल में फेल हो गए, अब अलॉटमेंट में अगर वन थाउजेंड से फेल है और कॉल में भी फेल हो गए, तो फिर यहां बोला गया इसको टोटल मत कर दीजिएगा, ठीक है। तो यानी कि ये फेल हो गए। अब कंपनी बड़ी सोच रही है क्या किया जाए, क्या किया जाए इन सब चीजों का, क्या ही करें यार, बोल रहे हैं हम उनको दे दो पैसे दे दो, दे ही नहीं रहे हैं, क्या ही करें हम। तो फिर कंपनी गई हमारे रिसर्चर्स के पास, कंपनी कहां चली गई? रिसर्चर्स के पास। ऐसे मुंह बनाए बैठे रहते हैं लोग। <laughs> रिसर्चर्स ने कहा ओके, तो ये लोग पैसे नहीं दे रहे हैं, ठीक है, हम आपके लिए करते हैं बंदोबस्त। <laughs> वो है ना मेंस में, हाँ करते हैं बंदोबस्त। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक बंदोबस्त किया। इन्होंने कहा भैया ये शेयर आप वापस ले लो। क्या करो, ये शेयर वापस ले लो, इनका रजिस्टर से नाम हटा दो, पैसे नहीं दे रहे, जयराम जी की कर दो, ठीक है। तो यानी कि इसे कहते हैं शेयर Forfeiture, ठीक है, शेयर Forfeiture किसे कहते हैं? जब कोई व्यक्ति आपसे शेयर ले चुका है, आपने उसके नाम पे अलॉट भी कर दिए हैं, पर वो किसी स्टेज पर जाकर आपको पैसे नहीं चुका रहा है। अब आप क्या करोगे? पैसे तो आपको चाहिए, आप तो मांगते रहोगे, लेकिन एक सीमा होती है ना चिंता करने की या फिर पेशेंस की। अब नहीं दे रहे तो रिसर्चर्स ने कहा उन shares को आप फॉरफिट कर सकते हो। Forfeiture का मतलब क्या हुआ भैया? इसका मतलब यह है कि उनका रजिस्टर से नाम हटाओ, शेयर को वापस ले लो। अब कंपनी ने शेयर अपने पास रख लिए, एरो से समझ में भी आ रहा है। अब जब कंपनी अपने पास शेयर रख लेती है तब शेयर रख के क्या करें, अचार तो बनाएगी नहीं, तो फिर क्या करना चाहिए? तो कंपनी ने फिर रिसर्चर से पूछा, कंपनी ने फिर रिसर्चर से पूछा, तो रिसर्चर ने कहा इशू कर दो। यानी कि यहां पर पहले शेयर Forfeiture होगा, फिर सेकंड रिसर्चर ने क्या कहा कि अब जो शेयर आपके पास आ गए इसको मार्केट में दोबारा बेच दो, देखो अगर कोई और खरीद ले तो, यानी कि री इशू। क्या होगा? री इशू होगा। फिर अब जाहिर सी बात है भैया, अब देखो कोई दस का शेयर हो एग्जाम्पल के लिए, और उसने एग्जाम्पल के लिए उसने दो तीन पांच, ठीक है, एप्लीकेशन स्टेज पर दो रुपए, अलॉटमेंट स्टेज पर तीन रुपए, और कॉल पे मान लो जो फाइनल कॉल हमारी उस पर पांच रुपए, ठीक है, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल। अगर मान लो कोई इस पे फेल हो गया, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए, अब भैया ये तो पांच ही रुपए से फेल हुआ, कंपनी के पास जब शेयर आएगा और वो रीइश्यू करेगी तो कितने से करे, सिर्फ पांच से या कितने से? तो ये तो टर्म्स एंड कंडीशन पे डिपेंड करता है। कंपनी दस रुपए में भी कर सकती है, आठ रुपए में भी कर सकती है, पांच में भी कर सकती है और बारह में भी कर सकती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन टू क्वेश्चन डिपेंड करेगा, यानी कि रीइश्यू कितने का भी हो सकता है। फिर ये भी पॉइंट आता है कि भैया अगर कंपनी ने हजार शेयर जब्त किए तो क्या रीइश्यू वो हजार ही कर देगी? ऐसा भी जरूरी नहीं है, डिपेंड करता है सिचुएशन और सिचुएशन। कंपनी हजार भी रीइश्यू कर सकती है, उसके पास अधिकार हजार का भी है, वो चाहे तो पांच सौ पांच सौ करके करे, चार सौ छह सौ करके करे, या हजार के हजार रीइश्यू कर दे। अब पॉइंट याद है कि भैया जब शेयर Forfeiture किया तो इस पर वो फेल हुए तो ये पैसे नहीं मिले, अब कंपनी अगर 10 भी कर सकती है, 8 भी कर सकती है, 5 भी कर सकती है, तो यानी कि कंपनी को पैसे ज्यादा भी मिल सकते हैं, कम भी मिल सकते हैं। हालांकि कम पे तो कंपनी देगी नहीं, तो ज्यादा मिलने के चांसेस होते हैं। तो ऐसे केस में थर्ड एंट्री आती है कि अगर आपको इस प्रोसीजर के तहत शेयर फॉरफीचर किया, उसको रीइश्यू किया, उसके तहत अगर फायदा हुआ तो फिर ये कैपिटल प्रॉफिट है। कहां जाएगा? मुझे उम्मीद है कि आपको ये बात पता होगी, नहीं पता तो मैं तो बता ही रहा हूं कि ये जाता है कैपिटल रिजर्व में। इस टाइप के प्रॉफिट को कैपिटल नेचर का प्रॉफिट बोलते हैं। ठीक है, ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप ये बात समझ गए होंगे। यानी कि यहां पर जो बेसिक चीज हमें सीखनी है इस चैप्टर में, यानी आज की क्लास में, कि भैया फोरफिट कैसे करेंगे, रीइश्यू कैसे करेंगे, फिर कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कैसे करेंगे। हालांकि एंट्री तो इजी है कैपिटल रिजर्व की, पर थोड़ी बहुत कैलकुलेशन कभी-कभी हो जाती है, तो उस पे हमको ध्यान देना है। और फिर इस शेयर को क्या करना है, टाटा बाय बाय। तो चलिए फिर चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। पहले थोड़ी सी थ्योरी लेंगे, फिर क्वेश्चन को समझेंगे, ठीक है। Now forfeiture of share क्या कहलाता है ये? तो if any share holder fails to pay the amount, कोई भी शेयर होल्डर अगर फेल हो गया, fails to pay the amount due on allotment और any call within the specified period, the directors may cancel his share. This is called forfeiture of shares. Cancel का मतलब ये नहीं कि उसका शेयर फाड़ देंगे, मतलब अपने रजिस्टर से उसको एज अ शेयर होल्डर का नाम हटा देंगे, कहेंगे टाटा बाय बाय, ठीक है। Now the shares can be forfeit only if, हाँ ऐसा भी नहीं है कि मर्जी में आया तो, ये आर्टिकल से अलाउ होना चाहिए, यानी आपके आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में ये बात लिखी होनी चाहिए। अब देखिए इसने उन्हें कह दिया कि आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में होनी चाहिए, नहीं होगी तो उसे वॉइड माना जाएगा, आपके पास ये पावर ही नहीं है तो आप फोरफिट कैसे करोगे, ठीक है ना। अब मैं आपसे पूछूं कि क्या ऐसा हो सकता है कि आर्टिकल में ना लिखा हो? ये कंपनी के फायदे की चीज है, ये तो सबसे पहले लिखी होती है, ठीक है, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगर बाई चांस नहीं लिखा होगा तो भैया नहीं कर पाओगे। Now if no rules are given in articles, ठीक है, तो फिर कौन से रूल चलेंगे? The provision of table F of schedule I of the companies act 2013 regarding forfeitures apply. यानी बेसिक पॉइंट ये कि कुछ भी नहीं करेंगे, नहीं कुछ करेंगे, और वो किसके हिसाब से हो जाएगा फिर? टेबल एफ के हिसाब से हो जाएगा, शेड्यूल आई। बार बार ये नाम हमने पढ़ा हुआ है, इसको तो अब याद ही कर लो कि भैया कुछ भी होगा शेयर से रिलेटेड अल्टीमेटली लास्ट में यही है, लास्ट रिजॉर्ट इसी को कहते हैं, है ना, यहीं जाना है। फिर यहां जो लिखा होगा वो माना जाएगा अगर आपके पास आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन नहीं, आपने उसमें नहीं लिखा तो, ठीक है। चलो भैया जी ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। तो एंट्रीज, अब यहां ध्यान दीजिएगा, ठीक है, entries on forfeiture of shares, ठीक है। एंट्रीज में देखिए कैसे होगा, मैं यहां पे ले चलता हूं आपको। अब हम जब एंट्री करते थे तो क्या एंट्री करते थे अगर आपको याद होगा तो, जैसे मान लीजिए हमने शेयर एप्लीकेशन की एंट्री की, ठीक है, तो शेयर एप्लीकेशन to share capital, है ना, हम इसको कैपिटल में ट्रांसफर करते थे। सिंपल सा पॉइंट है, ये हम करते थे। कोई भी स्टेज होगी share allotment to share capital, यानी कि हम पैसे को कैपिटल में ट्रांसफर करते थे, है ना, कैपिटल अपना इंक्रीज करते थे, शेयर कैपिटल। अब क्योंकि आप उससे वो shares वापस ले रहे हैं तो आपको कैलकुलेट करना होता है। क्या कैलकुलेट करना होता है कि भैया ये जो shares हैं जो फेल हो गए इस पे आपको कितने पैसे मिले और कितने नहीं मिले। तो आपको क्या करना पड़ेगा, रिवर्स एंट्री करनी पड़ेगी, यानी कि ये जो शेयर कैपिटल है ये इस साइड जाके चला जाएगा share capital debit. Share capital कहां चला जाएगा, डेबिट। तो आपको ये पता चला कि भैया ये तो शेयर कैपिटल से आप हटाना पड़ेगा इस, इस अमाउंट को, तो ठीक है। तो ये हो गया डेबिट टू टू जो जो पैसे आपको मिल गए, तो अगर मान लो एप्लीकेशन पे मिल गए तो टू शेयर एप्लीकेशन, अलॉटमेंट में नहीं मिले तो टू शेयर अलॉटमेंट, ठीक है, कॉल्स में नहीं मिले तो to call, first call second call, मैं कॉल लिख दे रहा हूं अभी फिलहाल के लिए, ठीक है। तो ये आपकी एंट्री होती है। अब आप कहोगे भैया हो सकता है इस क्वेश्चन में प्रीमियम का भी केस हो, बिल्कुल सही बात है, प्रीमियम का केस हो सकता है। तो ऐसे केस में जाहिर सी बात है अगर आप ध्यान देते हो तो एंट्री क्या करते थे, share application to share capital to securities premium, application stage नहीं होगी तो अलॉटमेंट, तो share allotment to share capital to securities premium, यही तो आता था टू सिक्योरिटीज प्रीमियम, है ना। तो आपको ध्यान क्या रखना है इस क्वेश्चन को करते समय कि भैया आपको जो भी पैसा उस पर मिला उसको आप डेबिट करेंगे, क्योंकि अब ये हटेंगे यहां से, ठीक है। तो शेयर कैपिटल डेबिट, ऐसे ही सिक्योरिटीज प्रीमियम भी डेबिट होगा, ठीक है। बस इसमें एक पॉइंट है कि लेट सपोज अगर मान लीजिए प्रीमियम कॉल के ऊपर है, कहां पर प्रीमियम है, यहां पर है, ठीक है, और वो ये फेल हो गया, तब तो प्रीमियम आप डेबिट कर देंगे, तब उसका ट्रांजैक्शन लिया जाता है। लेकिन लेट सपोज अलॉटमेंट पे है, कहां पर है, अलॉटमेंट पे प्रीमियम है, ठीक है, अलॉटमेंट पे प्रीमियम है और अलॉटमेंट पे वो फेल नहीं हुआ, यहां पर वो फेल नहीं हुआ, ऐसा कोई केस आता है, ठीक है, यहां पर वो फेल नहीं हुआ, तो एंट्री क्या हो जाएगी, share capital debit to share application to call, ये अलॉटमेंट नहीं आएगा। हालांकि हम इसके क्वेश्चंस भी करेंगे, पर अभी ध्यान से देख लीजिएगा या फिर अलग-अलग से एंट्री कर लीजिएगा। तो देखिए share capital debit to securities premium debit, तो मैंने क्या कहा आपसे कि अगर वो किसी चीज पर फेल हो गए अलॉटमेंट या कॉल में से और उस पर प्रीमियम भी है तो फिर प्रीमियम डेबिट जाएगा, अदरवाइज प्रीमियम को डेबिट जाने की जरूरत नहीं है, यानी प्रीमियम अमाउंट की कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है, ठीक है। If fails on any stage, on any stage and there is premium, and there is securities premium.
then security premium premium will be will be debited, लिखा हुआ है ना, will be debited, ठीक है। तो हम इसको डेबिटेड करेंगे at the time of at the time of share forfeiture, ठीक है, बस इतनी सी बात है। अगर मान लीजिए ना हो तो नहीं करेंगे। भैया ऐसा क्यों, क्यों कर रहे हैं ऐसा? अगर ना भी फेल हुआ हो तो भी कर सकते हैं, कर सकते हैं, तो उसका इंपैक्ट नहीं आएगा। जैसे मान लीजिए एग्जांपल के लिए मैंने कहा यहाँ दस रुपए है, ठीक है, तीन रुपए यहाँ पर है, अब यहाँ पर आ गया मान लो लेट सपोज पांच रुपए यहाँ आ गया, अब पांच तो ज्यादा हो जाएगा, दो कर लेते हैं, तेरह रुपए का केस है, ठीक है, तो तीन तीन कर लेते हैं, तो तीन यहाँ हुआ। अब ये जो प्रीमियम है यहाँ पर अगर मान लो प्रीमियम नहीं है, यहाँ पर प्रीमियम नहीं है, तो ये तीन छः और ये, तो यहाँ पर सात होगा, ठीक है। ये सात कैसे होगा, क्योंकि यहाँ पे चार है, यहाँ पे प्लस तीन है, ठीक है। तो जो पर्सन फेल हुआ है उसने प्रीमियम का भी अमाउंट नहीं दिया, तो प्रीमियम की कैलकुलेशन अलग और यहां पर ये चीज अलग आएगी। पर लेट सपोज अगर प्रीमियम यहां पर है, ठीक है, मैं कलर चेंज कर देता हूं, प्रीमियम यहां पर है और ये यहां पर फेल नहीं हुआ, ठीक है, तो यहां पे मान लीजिए छह, तीन रुपए का प्रीमियम है, तीन तीन छह और ये चार, ठीक है। तो अगर वो यहां पर फेल ही नहीं हुआ, तो जब वो फेल ही नहीं हुआ तो यहां पे अगर मैं प्रीमियम ना लिखूं तो यहां की भी जरूरत नहीं पड़ेगी ना, क्योंकि उसको सिर्फ लिखने भर के लिए। तो हमें ये एंट्रीज में सिखाया गया है कि भैया अगर वो फेल नहीं हुआ तो आप यहां प्रीमियम को भी डेबिट मत करो और इसको भी छह की जगह पर तीन लिख दो, क्योंकि प्रीमियम के पैसे मिल ही गए तो वो तो प्रीमियम में चले ही गए होंगे, तो आपकी बैलेंस शीट में तो दिखाई दे रहे होंगे। तो इस बात को बस आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट करेंगे। क्यों? क्योंकि जो भी आपने उनके, जो भी आदमी फेल हुआ है उसका जो भी कैपिटल में ऐड हुआ है वो सब कुछ डेबिट में जाएगा, क्योंकि आपको देखना है कि क्या पैसे मिले क्या पैसे नहीं मिले, डेबिट। फिर अगर सिक्योरिटीज प्रीमियम है और उस पर फेल हो गया आदमी तो सिक्योरिटीज प्रीमियम भी डेबिट। टू शेयर एप्लीकेशन, यहां पे ये होता है शेयर फोरफीचर, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, शेयर फोरफीचर। जहां पर पैसे मिल जाते हैं उसमें हम शेयर फोरफीचर वर्ड यूज करते हैं, ठीक है। तो अब शेयर एप्लीकेशन स्टेज पे हमको पैसे मिल गए, तो अब हम वहां क्या वर्ड यूज करेंगे, शेयर फोरफीचर वर्ड यूज करेंगे, ठीक है। तो शेयर फोरफीचर वर्ड यूज कर लिया हमने। अब उसके बाद अगर नहीं मिलेंगे जहां जहां पे तो उनके नाम आते जाएंगे, जहां जहां पे मिल जाएंगे वहां पे शेयर फोरफीचर। अच्छा भैया आप कह रहे हो शेयर फोरफीचर, अगर अलॉटमेंट स्टेज पे भी मिल गए तो, तो जाहिर सी बात है ये दोनों रुपए, ये दोनों रुपए आपके शेयर फोरफीचर के अंदर आ जाएंगे। यहां पर शेयर फोरफीचर आने का मतलब है वो अमाउंट जो आपने रिसीव किया, ठीक है, और जो नहीं किया उसका नाम आ जाएगा। अगर अलॉटमेंट में नहीं किया तो अलॉटमेंट, कॉल पे नहीं किया तो कॉल।
अब चलते हैं थोड़ा सा देखने के लिए कि थ्योरी एस्पेक्ट में यही हो रहा है या नहीं। तो देखिए शायद यहां से आपको और क्लियर हो जाएगा अगर कोई कंफ्यूजन हुआ भी तो। तो देखिए forfeiture of shares which were issued at par, यानी कि यहां पर कोई भी प्रीमियम का केस नहीं है। तो देखिए शेयर कैपिटल अकाउंट डेबिट, क्योंकि जो भी शेयर अब आप कैंसिल कर रहे हो तो उसकी कैपिटल को भी तो रिवर्स करोगे, ठीक है। तो ये हो गया debit. Number of shares forfeit into called up value per share, यानी जितना आपने उनसे मांगा है अभी तक, क्योंकि ऐसा भी तो हो सकता है कि आपने एप्लीकेशन मांगा, अलॉटमेंट मांगा, फर्स्ट कॉल मांगा, फाइनल कॉल मांगा ही नहीं, ठीक है, तो वो अमाउंट यहां पर नहीं आएगा। शेयर कैपिटल में सिर्फ उतने ही पैसे आएंगे जितने आपने उनसे लिए हैं और शेयर कैपिटल में ड्यू की एंट्री डाली है, ठीक है। Now then share allotment account if, देखिए क्या पॉइंट है, not received, share call account if not received, पर अगर कोई चीज रिसीव हो जाएगी तो वो शेयर फोरफीचर अकाउंट में जाएगी। शेयर एप्लीकेशन की जगह पर वहां क्या नाम आ जाएगा, शेयर फोरफीचर। अगर मान लो अलॉटमेंट के भी पैसे मिल गए तो अलॉटमेंट वर्ड यहां से हटेगा, शेयर फोरफीचर ही आएगा और टू शेयर कॉल आएगा, ठीक है। तो एंट्री हो जाएगी share capital account debit to share call to share forfeiture. फिर इसके अंदर एप्लीकेशन प्लस अलॉटमेंट आ जाएगा, ठीक है, अगर अलॉटमेंट में भी आया है पैसा तो, और अगर फेल हुआ है तो अलॉटमेंट अलग से आएगा, अगर फेल हुआ तो ये अलग से आएगा, अगर फेल हुआ तो ये अलग से आएगा, ठीक है। और amount received on application, allotment या जहां पे भी मिलेगा, मान लो अगर सिर्फ सेकंड कॉल से हुआ तो फर्स्ट कॉल पे भी तो मिल ही जाएगा पैसा, तो वो सारा पैसा यहां पर आ जाएगा। Narration forfeitures of share issued at par. मुझे उम्मीद है कि अब आप ये बात समझ गए होंगे, शेयर कैपिटल डेबिट क्यों हुआ, ये यहां पर क्यों आ रहे हैं, ये हम समझ गए। अब केस आता अगर प्रीमियम हो गया तो, तो प्रीमियम हो गया तो कुछ नहीं है, share capital account debit, securities premium भी डेबिट। क्यों? क्योंकि जाहिर सी बात है पहले आप उसको क्रेडिट कर रहे थे, अब पूरा कैलकुलेशन करना है तो इसको रिवर्स करना पड़ेगा, तो डेबिट करेंगे क्योंकि सामने वाला बंदा फेल हो गया, हम उनको अपनी बुक से हटा रहे हैं, ठीक है। फिर वही बात है, शेयर अलॉटमेंट, शेयर कॉल और शेयर फोरफीचर अकाउंट। पर याद रखिएगा कि यहां पर तभी आएगा प्रीमियम जब वो उस स्टेज से फेल हुआ है, मतलब किसी भी स्टेज से फेल हुआ है और उसमें प्रीमियम है, ठीक है, तब उसकी कैलकुलेशन करना हमारे लिए जरूरी होता है। अगर मान लीजिए उस पर उसने पैसे चुका दिए हैं और उस पर मतलब उसने पैसे चुका दिए और उस पर प्रीमियम है, तो प्रीमियम ना यहां लेने की जरूरत है ना यहां कैलकुलेशन में लेने की जरूरत पड़ेगी। इसीलिए देखिए यहां क्या लिखा है, amount not received on allotment including premium, यानी यहां पर जब आप अमाउंट लिखेंगे तो इंक्लूडिंग प्रीमियम लिखेंगे। ऐसे ही amount not received on calls, अगर मान लीजिए कोई प्रीमियम का केस आता है कॉल पे ऊपर तो यहां पे भी प्रीमियम का अमाउंट लिया जाएगा अगर वो फेल हो रहे हैं तो। और बाकी तो वही है, जो भी पैसा मिला एप्लीकेशन या कॉल या अलॉटमेंट जहां पे भी सो फार, तो वो शेयर फोरफीचर अकाउंट में आ जाएगा। तो पहली एंट्री हमने सीख ली, जब शेयर फोरफिट होंगे तो जो भी चीज आपने शेयर कैपिटल में ऐड की है उसको वापस करेंगे तो डेबिट करो। अगर किसी स्टेज से फेल हुए हैं उस स्टेज पे प्रीमियम भी है तो सिक्योरिटीज प्रीमियम भी डेबिट करो।
टू जहां फेल हुए उनका नाम, टू अगर कॉल पे फेल हुए तो कॉल का नाम, to share forfeiture, share forfeiture में वो अमाउंट आएगा जो आपको मिला है। पहला स्टेज है ये, ठीक है, ध्यान रखिएगा, फर्स्ट स्टेज है जिसमें हम Forfeiture Of Shares कर रहे हैं, ठीक है। पार और प्रीमियम दोनों समझ लिया। अब आगे बढ़ते हैं, अब आता है रीइश्यू ऑफ फोरफिटेड shares. यहां पे सर्टेन केसेस हैं तो मैं आपको बता देता हूं। पहला केस, पहला केस ये है कि जब मैं रीइश्यू कर रहा हूं, ठीक है, तो मेरा मन है मैं कितने में भी रीइश्यू कर सकता हूं। मुझे लग रहा है कि यार शायद ये रीइश्यू का केस है, मैं अगर 10 में बेचने जाऊंगा तो नहीं होगा, या 10 में हो जाएगा, या 10 से ज्यादा भी मिल जाएंगे। तो तीन केसेस हैं। पहला केस, अगर मुझे पैसा मिला, अब देखिए मैं शेयर दोबारा इशू कर रहा हूं, मैं शेयर दोबारा इशू कर रहा हूं तो शेयर कैपिटल दोबारा रेज होगी और मुझे पैसा मिलेगा, तो bank account debit, bank account debit to share capital, क्या हो जाएगा, टू शेयर कैपिटल। ये पहला केस है। दूसरा केस, मुझे लगता है कि यार 10 नहीं मिलेंगे, ये 10 हो जाएगा, 10-10 रुपए के हिसाब से, ठीक है, 10 नहीं मिलेंगे, कुछ कम मिलेंगे, तो मैं क्या करूंगा, मैं लिखूंगा बैंक अकाउंट डेबिट, जितना मिलेगा वो यहां पर, ठीक है, जितने से मैंने कोशिश की इशू की, तो टू शेयर कैपिटल, ठीक है, जितना से मैंने मांगा। अब अगर नहीं मिले तो उसको अपन डिस्काउंट कहते हैं, पर यहां डिस्काउंट नहीं लिखना है, यहां लिखना है शेयर फॉरफीचर, ठीक है, क्योंकि पहले किसी जमाने में यहाँ पे डिस्काउंट और फॉरफीचर दोनों आते थे। अब जो पैसे नहीं मिले, ठीक है, डिस्काउंट का केस नहीं आएगा, जो पैसे नहीं मिले वो शेयर फॉरफीचर में होगा। है भैया ये क्या बोल रहे हो, पहले बोल रहे थे जो मिलेंगे तो, और अब बोल रहे हो जो नहीं मिलेंगे तो। हाँ, यही आपको याद रखना है कि अगर आप शेयर फॉरफिट कर रहे हो तो उस समय वाली एंट्री में शेयर फॉरफीचर में वो अमाउंट आता है जो आपको मिला, रीइश्यू के टाइम शेयर फॉरफीचर में वो अमाउंट आता है जो रिसीव नहीं हुआ, यानी कि आपको नहीं मिला, अमाउंट नॉट रिसीव्ड। बस ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। अगर पार का केस है तो ये हो गया, ये पार का केस है, ओके, और ये आपका एक तरीके से डिस्काउंट समझ लीजिए, नहीं तो मैं यहां पे लिख देता हूं कि कॉल्ड अप, कॉल्ड अप 10 है, पेड अप लेट सपोज 8 है, ठीक है। तो फिर जाहिर सी बात है यहां पर 10 रुपए, जो पैसा मिला वो 8 यहां पर और 2 रुपए यहां पर, इसके लिए आपके शेयर फॉरफीचर में चला जाएगा। तो याद क्या रखना है कि रीइश्यू के टाइम जो शेयर फॉरफीचर में अमाउंट आ रहा है वो एक्चुअली में क्या है, जो पैसे नहीं मिले। फॉरफीचर के समय शेयर फॉरफीचर वाली जो एंट्री है ये वाली, इसमें जो अमाउंट आ रहा है यहां पर, उसमें जो है अमाउंट रिसीव्ड वाला आ रहा है, ठीक है। अब जाहिर सी बात है कुछ आपको अमाउंट रिसीव हुआ, कुछ रिसीव हुआ और कुछ आपको यहां पर रिसीव नहीं हुआ। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों अमाउंट को माइनस करके देखेंगे कि हमें कितना प्रॉफिट मिल रहा है। उससे पहले थर्ड केस देख लीजिए। थर्ड केस क्या हुआ? थर्ड केस हुआ कि भैया प्रीमियम पे भी तो जा सकता है। मैं कहूँ हाँ बिल्कुल जा सकता है यार, हम सब तो चाहते ही हैं, अगर अपना बिजनेस हो तो हम तो यही चाहते हैं कि भैया जितना ज्यादा प्रीमियम मिले उतना अच्छा है, है ना। तो वैल्यू होगी तो प्रीमियम भी मिलेगा। तो टू शेयर कैपिटल, तो एंट्री तो वही है, टू सिक्योरिटीज प्रीमियम, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, तो लेट सपोज बारह रुपए मिले तो बारह, दस और दो, ठीक है। अब इन तीनों में से कोई ना कोई सिचुएशन बनेगी, ठीक है। फिर हम इस सिचुएशन को यहां से मैच कराएंगे, फिर देखेंगे कि यहां पैसा मिल गया मान लीजिए, ठीक है, ये मिला हुआ पैसा है, यहां पे नहीं मिला, है ना, यहां पे नहीं मिला। अगर यहां पे पैसा नहीं मिला तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहां पे तो कुछ पता ही नहीं चल रहा है, तो यहां पे तो पूरा का पूरा मिल रहा है, तो जो पैसा मिला वही का वही ट्रांसफर हो जाएगा मेरे कैपिटल रिजर्व में। इस केस में, इस केस में जो पैसा नहीं मिला तो हमें क्या करना है, हमें करनी है, इसको कह देते हैं सेकेंड एंट्री, ठीक है। और अब कर लेते हैं अपन थर्ड एंट्री। थर्ड एंट्री क्या होती है भैया, तो थर्ड एंट्री होती है इसी में, पहला फोरफीचर, दूसरा रीइशू, तीसरा ट्रांसफर का एंट्री, जो कि कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर होता है। तो एंट्री हो जाती है share forfeiture account debit to capital reserve. भैया ये एंट्री क्यों हो रही है, जरा इसको समझाओ। मैंने कहा ओके। तो देखिए यहां पर क्या हो रहा है, share forfeiture account debit to capital reserve. अगर आप देख रहे होंगे जो पैसे मिल गए वो यहां इकट्ठे हो गए, इकट्ठे हो गए, और जो नहीं मिला वो ये रहा, यहां पर आ गया। जो मिला जो नहीं मिला उसको माइनस किया तो कुछ पैसा बच गया, वो मेरे लिए क्या है, कैपिटल प्रॉफिट है। कैपिटल नीचे का प्रॉफिट है तो कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर होना चाहिए, तो बस वही मैं यहां पे ट्रांसफर कर रहा हूं, ठीक है। फिर यहां पे वो अमाउंट आ जाएगा। अब भैया ऐसा भी तो हो सकता है कि फोरफीचर करते वक्त यहां पे वन थाउजेंड शेयर थे, ठीक है, रीइश्यू करते वक्त आपने मान लो छह सौ ही शेयर पे काम किया या मान लो पांच सौ ही शेयर पे काम किया, तो इसका बनता है फॉर्मूला। क्या बनता है, फॉर्मूला, ठीक है। चलिए तो उसको देख लेते हैं। तो फॉर्मूला क्या बनेगा भैया, फॉर्मूला ऐसे केस में आपको क्या करना है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले लिखेंगे शेयर फोरफीचर अमाउंट, ठीक है, कौन सा वाला, जो आपको रिसीव हो गया, कौन सा वाला, जो आपको रिसीव हुआ, यानी कि फर्स्ट केस वाली entry, divided by number of share failed लिख देता हूं मैं, यानी जिस पर वो फेल हुए, या यहां पे नंबर ऑफ शेयर फोरफिटेड लिख देते हैं, तो यहां फोरफिटेड वर्ड लिख देता हूं, बुक में ज्यादातर फोरफिटेड ही रहता है तो वो ज्यादा बेटर रहेगा। तो नंबर ऑफ शेयर फोरफिटेड, क्योंकि हो सकता है कईयों पे फेल हुए होंगे लेकिन सब फोरफिट नहीं किए गए होंगे, तो यहां पे बेटर वर्ड क्या है, नंबर ऑफ शेयर फोरफिटेड। फिर आप इंटू करेंगे इंटू करेंगे किसका, नंबर ऑफ shares रीइश्यूड, किसका इंटू करेंगे, number of share, number of share reissued, ठीक है। ये फॉर्मूला है हमारे पास। अब इससे क्या होता है कि आपको यह पता चल जाएगा कि जैसे लेट सपोज यहां पर हम हैं तो 600 और 500 में हमने 600, लेट सपोज 500 मान लेते हैं, ठीक है, 500 हमने रीइश्यू किए। तो होता क्या है कि जब आप यहां जाओगे तो लेट सपोज यहां पर अगर 1000 शेयर है, आ, हमारे पास जो एग्जाम्पल था 2 रुपए के हिसाब से, तो 2000 रुपये हमें यहां मिले, ठीक है। हमें कितने मिले, 2000 हमें यहां पर मिले। हमने यहां पर रीइश्यू किया तो कायदे से हमें यहां पर कितने रुपए मिलने चाहिए थे, अगर 1000 शेयर है दस, दस रुपए के हिसाब से 8000 यहाँ, 2000 यहाँ मिलने चाहिए थे, है ना, यहाँ पे हमें पैसे मिलने चाहिए थे। पर हमने कितना इशू किया है, हमने सिर्फ 500 ही इशू किया। तो 500 पे क्या आएगा, यहाँ पर 5000, यहाँ पे 1000। मैं दूसरे कलर में लिख देता हूँ ताकि थोड़ा सा आपको समझ में आए। 5000 कैसे हुआ, 500 शेयर हम मान के चल रहे हैं ना, तो 500 इंटू दस रुपये तो 5000, फिर यहाँ पे 4000 आ जाएगा और यहाँ पर 1000 आ जाएगा, ठीक है, डन। अब आगे बढ़ जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे कुछ नहीं करना है, यहाँ पर जब हम इस फॉर्मूले में जाएंगे तो यहाँ पर हमारे पास जो शेयर फॉरफिट अमाउंट है यहाँ पर चला जाएगा 2000 रुपये, ठीक है, 2000 रुपये। लेकिन नंबर ऑफ shares फॉरफिट कितने हुए थे, 1000 हुए थे, रीइश्यू कितने हुए, 500। तो अब आपके पास अमाउंट कितनी आ गई, अगर आप इसमें से इसको माइनस करते हैं तो ये 1000 आ जाता है, ठीक है, ये आपके पास अमाउंट है, ओके। बट अब आप देखोगे कि यहां पे एक शेयर फॉरफिट और है, यहां पे क्या है, एक शेयर फॉरफिट और है। तो इस फॉर्मूले में एक और चीज आगे बढ़ती है, minus share forfeit at the, ये शेयर फॉरफिट अमाउंट है, ठीक है, amount at the time of share reissued, share reissued, ठीक है। यानी ये आपका पूरा फॉर्मूला बन गया। फॉर्मूले के मतलब क्या हुआ भैया कि यानी कि देखिए सबसे पहले तो अगर आपने जो फॉरफिट किया वही सेल किया तो कोई झंझट ही नहीं है, फॉर्मूले में ये चीज नहीं आएगी, सिर्फ फॉर्मूला क्या बनेगा, सिंपल फॉर्मूला बनेगा, शेयर फॉरफिटेड वाला amount, amount received minus share forfeited not received, ठीक है। यानी कि अगर अगर आपने 1000 शेयर पर फेल हुए हैं, 2 रुपए के हिसाब से जो भी पैसा मिला वो शेयर फॉरफीचर में जाएगा, पहली एंट्री में यहां पर पैसा चला जाएगा। फिर क्या करना है, कुछ नहीं, अगर पूरा का पूरा ही आपने रीइश्यू कर दिया है तो यहां पर जो भी अमाउंट आ रहा होगा उसको माइनस कर देंगे। अगर ये वाला केस होगा तो जब कुछ कम हुआ ही नहीं, हमें कोई नुकसान हुआ ही नहीं है, तो कुछ भी माइनस नहीं करेंगे, दो का दो हजार यहां पर चला जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए हमने कम इशू किया है तो फिर जितना भी हमें यहां पर नुकसान दिख रहा है ये उस फोरफिट अमाउंट से माइनस होगा, फिर हमारा अमाउंट यहां पर चला जाएगा, ठीक है। अगर मान लीजिए आपने पूरा का पूरा शेयर रीइश्यू नहीं किया, सिर्फ पार्ट में किया, तो फिर फॉर्मूला बढ़ेगा, ठीक है। ये वाला फॉर्मूला तो हमारा चल गया सिंपल वाले केस में, अब फॉर्मूला बढ़ेगा, यानी कि आपको जो पार्ट है जो आपने रीइश्यू कर दिया है सिर्फ उसका फोरफिटेड अमाउंट चाहिए, जो पार्ट आपने रीइश्यू कर दिया उसका फोरफिटेड अमाउंट चाहिए, क्योंकि यहां पर जो फोरफीचर वाला अमाउंट है, यहां पर जो फोरफीचर वाला अमाउंट है वो पूरा का पूरा वन थाउजेंड शेयर के ऊपर है, है ना, क्योंकि आपने पूरा पूरा फोरफिट किया। पर जब आपने रीइश्यू किया तो सिर्फ पांच सौ किया, तो आपको फोरफिट अमाउंट वो वाला चाहिए जो पांच सौ के ऊपर बनता, तो इसीलिए आपने इसको ऐसे परसेंटेज में निकाल दिया है, ठीक है। तो आपको पता चला कि भाई इतना अमाउंट बन रहा था। अब इसी केस में अगर आप देखेंगे तो जो हमारा एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल हमारा क्या है, एग्जाम्पल हमसे कह रहा है कि भैया हजार रुपए फोरफिट हुए थे, ठीक है। तो हम यहां क्या करेंगे, माइनस करेंगे वन थाउजेंड, यानी कि कितना आंसर आ जाएगा, नील। तो इस बार हमारे पास रिजर्व में कुछ जाएगा क्या, यहां पे नील बटे सन्नाटा हो जाएगा, यानी कि कुछ भी नहीं जाएगा, ये एंट्री नहीं आएगी। अब भैया तीसरा केस अगर प्रीमियम होगा तो, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, वो यही वाला केस बन गया कि यहां पर प्रीमियम है तो जो पैसा हमको यहां रिसीव हुआ फोरफिट में, जो भी अमाउंट रिसीव हुआ वही हमारा पूरा कैपिटल रिजर्व में चला जाएगा, खत्म, ठीक है। तो अब मुझे उम्मीद है कि आप तीनों चीजों को समझ गए होंगे, क्योंकि अब हम जाने वाले हैं क्वेश्चन पे। प्रीवियस वीडियो आपने जरूर देखा होगा क्योंकि स्टार्टिंग एंट्रीज तो वही होती हैं, ठीक है। तो शुरू करें, कहिए, आप कह रहे होंगे हाँ जी करो करो, उसी के तो इंतजार में आए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले एक छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं, फिर धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे, छोटी छोटी मगर मोटी बातों को ध्यान देते हुए। एस लिमिटेड इश्यूड 5000 shares, 5000 shares उन्होंने इशू किए, 100 each at a premium of rupees 10, यानी कि 110 की कैलकुलेशन होगी। ऑन एप्लीकेशन 30 रुपए हमने कहा ओके। ऑन अलॉटमेंट 40 रुपए इंक्लूडिंग प्रीमियम, यानी कि ये 30 प्लस 10 है, ठीक है, याद रखिएगा प्रीमियम की एंट्री अलग से आएगी, मतलब प्रीमियम अलग से अकाउंट खुलता है ना तो 10 रुपए अलग से लिखने हैं। फिर 40 रुपीज है हमारे पास फर्स्ट एंड फाइनल कॉल में। अब 30, 40 और 40, 110 मैच हो रहा है, ठीक है भैया आगे बढ़ते हैं। Now all the shares were applied and installments received on due dates with the exception, <laughs> यही तो खेल होता है, एक्सेप्शन क्या है, exception of allotment and first and final call, यानी कि एक व्यक्ति allotment and first and final call से फेल हो गया। कितने शेयर थे उनके पास, 100 shares थे, तो these shares were forfeited and reissued at fully paid 105 per share, यानी कि 100 का शेयर था, रीइश्यू के टाइम हमने 105 का बेच दिया बिड़ू, <laughs> यानी कि 5 रुपए का प्रॉफिट है रीइश्यू के टाइम।
अब हमको क्या करना है भैया, तो पास नेसेसरी जर्नल एंट्रीज करनी है in the books of company. तो हम ये क्वेश्चन शुरू से कर रहे हैं, तो ध्यान से देखिएगा। बेसिक चीज अगर आपने थर्ड वीडियो देख रखा है तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं भैया जी। तो देखिए सबसे पहले तो कोई ओवर ओवर का तो केस ही नहीं है, तो share application, bank to share application सबसे पहली एंट्री थर्टी, थर्टी इंटू जो आपके पास shares हैं five thousand, thirty into five thousand one fifty. फिर share application to share capital, फिर अलॉटमेंट आएगा। अलॉटमेंट में आपकी पहले ड्यू की एंट्री होगी जिसमें प्रीमियम भी आएगा। बस ऐसे कारवां बढ़ता रहेगा। तो चलिए फिर पहले इजी वाला काम कर लेते हैं। तो bank to share application five thousand into thirty यानी कि one point five lakh, one point five lakh. फिर आपको यहां पे भी कोई दिक्कत नहीं है, one point five lakh, one point five lakh. Due की एंट्री अब पहले होगी, तो share allotment to share capital, due की एंट्री पहले होती है। तो आ, क्या बोलते हैं, अपने पास फोर्टी और फाइव था ना, तो फोर्टी और फाइव है, तो यहां पर हमारे पास टू लाख चला जाएगा, लेकिन शेयर कैपिटल में तीन ही रुपए से जाएगा। सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व में एक रुपए एक्स्ट्रा आएगा, ठीक है, क्योंकि एक रुपए वहीं पर है। तो यहां पर हो जाएगा हमारे पास वन पॉइंट फाइव लाख और यहां पे हो जाएगा पॉइंट फाइव लाख, ठीक है। पांच हजार इंटू दस करेंगे तो पचास हजार आएगा। पॉइंट फाइव लाख का मतलब पचास हजार ही होता है, ठीक है। और दोनों का टोटल करेंगे तो टू लाख हो जाएगा। फिर अब आती है बारी रिसीव की, तो ध्यान से देखिएगा, यहां पर एक बंदे साहब सौ रुपए से फेल हो गए। सौ रुपए से अगर वो फेल हुए हैं तो वो प्रीमियम के साथ पर फेल हुए होंगे, प्रीमियम के साथ पर फेल हुए होंगे of the allotment and first and final call, ठीक है। तो यानी कि सौ, सौ इंटू फोर्टी यानी कि फोर थाउजेंड रुपीज हमें नहीं मिले। सिंपल सा पॉइंट है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो भैया जी, तो फिर अब क्या करें, जब बैंक में जाएंगे तो हमें चार हजार नौ सौ रुपए के ऊपर ही मिला, तो इसको करेंगे तो ये आ जाएगा वन नाइनटी सिक्स, ठीक है, वन नाइनटी सिक्स, चार हजार नहीं मिले। आपको पता ही है अगर कॉल्स इन एरियर्स का अकाउंट ओपन करने के लिए कह दिया जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, यहां कॉल्स इन एरियर करके आ जाएगा, debit side calls in arrear account debit, ठीक है, तो वहां चला जाएगा। अगर मान लीजिए अलॉटमेंट पे आता है तो, अदरवाइज मोस्टली तो कॉल्स इन एरियर वर्ड है तो वो यहीं पर आता है। अब फर्स्ट एंड फाइनल कॉल भी होगा, इसको भी ड्यू करना है, तो ड्यू की एंट्री तो पूरी होगी, ठीक है। तो ड्यू की एंट्री कितनी है, तो तीस ही रुपए से है, तो यहां तो कोई दिक्कत नहीं है, one point five lakh, one point five lakh, ठीक है। देख लीजिए अमाउंट तो फोर्टी है, सॉरी, तो ये हो जाएगा टू लाख, हम्म, ये हो जाएगा हमारा टू लाख। चलो भैया इसको टू लाख करते हैं पेन।
तो ये हो जाएगा टू लाख, ये भी हो जाएगा टू लाख। अब वो कॉल पर भी फेल है, सौ शेयर से वो अलॉटमेंट के साथ साथ कॉल पर भी फेल है, तो ये भी हटेगा। तो यहां पर भी कितना आ जाएगा, one nine six one two three, one nine six one two three, क्योंकि पैसे हमें फिर फोर्टी नाइन हंड्रेड पर ही मिलेंगे और फोर्टी नाइन हंड्रेड इंटू फोर्टी करेंगे तो वन नाइन्टी सिक्स ही आएगा। तो यहां तक तो आपका सब कुछ सही है, पुराने वाला ही है। अब क्या होगा, शेयर फोरफीचर होगा, यानी कि वो shares लिए जाएंगे। shares कितने, हंड्रेड, तो शेयर कैपिटल। अब सिक्योरिटीज प्रीमियम भी आएगा क्योंकि प्रीमियम पर वो फेल हुए हैं। To allotment, to first and final call, to share forfeiture. तो देखिए एंट्री क्या हो रही है, तो ये देखिए share capital account securities premium. तो शेयर कैपिटल में कितना जाएगा, तो भैया जी सौ रुपए थे, आपने पूरे के पूरे रुपए मांगे, दस रुपए पूरे पूरे मांगे, तो यानी कि आप इन पर्सन को आपको टोटल हजार रुपए देने चाहिए थे, ठीक है। बट इस पे प्रीमियम भी है, प्रीमियम कितने रुपए का है, तो सौ इंटू वन टेन, ये हंड्रेड होगा, तो ये टेन थाउजेंड हो जाएगा और ये हो जाएगा वन थाउजेंड। तो ये रुपए आपको उनसे मिलने चाहिए थे, ठीक है। अब उन्होंने क्या क्या नहीं दिए, तो अलॉटमेंट पे चार हजार रुपए नहीं दिए, ऐसे ही फर्स्ट कॉल पे भी उन्होंने चार हजार रुपए नहीं दिए फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे। और अलॉटमेंट के बाद जो हमारे पास शेयर फोरफीचर आएगा, यहाँ पे ये मिसिंग हो गया, तो ये देख लीजिएगा यहाँ पे टू शेयर फोरफीचर, ठीक है। तो वो कितना आ जाएगा, तो जाहिर सी बात है दस और ग्यारह में से आठ काटे तो थ्री थाउजेंड रुपीज, ठीक है। अगर आप इसमें देखेंगे जब तक कुछ उलटपटांग चीजें नहीं होती हैं तो आप सिंपल भी कैलकुलेट कर सकते हैं। चालीस और चालीस यानी कि अस्सी, आठ हजार अगर हम इसमें से इंटू करेंगे हंड्रेड में तो हंड्रेड इंटू अस्सी यानी कि आठ हज़ार हमें नहीं मिले, ये वाला हमें मिला है, तो तीस इंटू सौ करेंगे तो तीन हज़ार हमें मिल गए, ठीक है। तो तीन हज़ार जो मिल गए वो शेयर फोरफीचर में जाते हैं, तो वहां चले गए और ये हमारा वहां चला गया, ठीक है। और क्योंकि प्रीमियम से भी वो फेल हुआ है इसलिए प्रीमियम आया है। इस बात छोटी छोटी मगर मोटी बातों को ध्यान दीजिएगा, ठीक है। आ गया। अब हम रीइश्यू पे चलते हैं। तो जब हमने रीइश्यू किया तो बैंक में हमें कितने मिले, एक सौ पांच, यानी कि हमें one zero five double zero मिल गया। यहां पर आएगा, पॉइंट हटाना पड़ेगा, ठीक है। एक सौ पांच पे गया ना, तो देखिए अगर मैं यहां पे लिखूं तो कितना आ जाएगा, हमने भैया सौ शेयर पे वो फेल हुआ था, हमने उसको एक सौ पांच पर बेच दिया, ठीक है। अब हमें एक्चुअली में चाहिए था वो शेयर कैपिटल में जाता है, तो शेयर कैपिटल में कितना जाएगा भैया, तो सौ इंटू सौ, ठीक है, टेन थाउजेंड। सौ शेयर पे वो फेल था, सौ रुपए का हमारा इशू था। फिर टू सिक्योरिटीज प्रीमियम, क्योंकि पांच रुपए हमें एक्स्ट्रा मिले थे, तो वो कितना हो जाएगा, तो सौ इंटू पांच, ये कितना हो जाएगा, फाइव हंड्रेड।
ठीक है। अब जाहिर सी बात है हमें कोई नुकसान तो हुआ ही नहीं रीइश्यू के समय, तो जो ये वाला अमाउंट है वही हमारा कैपिटल रिजर्व में जाएगा। जो ये वाला अमाउंट है ये हमें पूरा का पूरा एक्चुअली में मिला है, ठीक है। तो हमें उस पर्सन से जो पैसा मिला वो कैपिटल रिजर्व में चला जाएगा। अब भैया ये सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व का क्या होगा, तो ये तो डायरेक्ट रिजर्व एंड सरप्लस में चला जाएगा। सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अपना एक अलग अकाउंट है, ठीक है। तो इसीलिए यहां पर सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व नहीं आता है क्योंकि ये अपना एक अलग अकाउंट है, ये पैसे उस अकाउंट में चले जाएंगे, ठीक है। बट शेयर फोरफीचर के पैसे को आपको कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करना पड़ता है क्योंकि माइनस के लिए कुछ बचा नहीं, तो सिर्फ पहली वाली ही एंट्री आ जाएगी। तो तीन हजार रुपए, तीन हजार रुपए, ठीक है। बूझे कि नहीं? आपका आंसर होना चाहिए हाँ जी, है ना। तो देखिए फिर से एक बार देख लेते हैं। तो अगर आप ध्यान देंगे तो हमने यही सीखा था कि share forfeiture amount received minus not received, क्योंकि यहां पे नॉट रिसीव्ड कुछ है ही नहीं तो यही वाला आंसर सीधा चला गया। फॉर्मूले वाले पॉइंट बना ही नहीं क्योंकि अभी तो हम पहला ही क्वेश्चन कर रहे हैं, तो इसमें जितने भी फेल हुए थे पूरे के पूरे ही रीइश्यू हुए हैं, ठीक है। चलो तो फिर ये क्वेश्चन तो हमारा हो गया कंप्लीट। अब बढ़ते हैं आगे। अब थोड़ा सा एक स्टेप और बढ़ेगा। X limited invited applications for twenty thousand, बीस हजार के लिए मंगाया उन्होंने। Shares of ten each payable as under three per share on application, application पे तीन रुपए हैं, अलॉटमेंट पे तीन रुपए हैं और two on first call and two on final call, यानी सेकंड एंड फाइनल कॉल भी है यहां पर। पर final call was not made by the company, final call company ने की ही नहीं। अगर फाइनल कॉल कंपनी ने की ही नहीं तो टोटल पैसे कितने मांगे, तो टेन माइनस टू दस है, उसमें से दो रुपए माइनस करेंगे तो आठ, यानी कि अभी जो शेयर कैपिटल हुई है वो आठ ही कॉल्ड अप हुई है, कंपनी ने आठ ही कॉल्ड अप की है, ठीक है। बारीकी को समझिएगा। Now an applicant who had been allotted hundred shares fail to pay allotment and first call money, यहां भी सौ शेयर से एक पर्सन फेल हो गया। His shares were forfeited after the first call, ध्यान से देखिए, आफ्टर द फर्स्ट कॉल ही फॉरफिट हो गया है, तो फाइनल कॉल तो आएगा ही नहीं, तो फाइनल कॉल की एंट्री तो होगी ही नहीं, वैसे भी वो हुई भी नहीं है, ठीक है, तो वो खत्म। Were immediately reissued at 8.5 per share, यानी कि 8.5 पे हमने उसको रीइश्यू भी कर दिया। अब आपको जर्नल एंट्रीज बतानी है, तो बस एक ही पॉइंट है कि फाइनल कॉल नहीं हुई है, तो दिमाग को याद दिला देना भाई फाइनल कॉल अगर हुई नहीं, वो पैसे मांगे ही नहीं, तो जब मांगे नहीं तो वो फेल थोड़ी कहलाएगा, क्योंकि आपने तो अभी मांगे ही नहीं ना भाई, ठीक है। तो यानी कि ये दो रुपए हमें हटाने पड़ेंगे, बट ये कब, जब हम फोरफीचर की एंट्री करेंगे तब। अभी तो हमारी वापस से नॉर्मल स्टेज चलेगी। नॉर्मल स्टेज क्या है, bank to share application, share application to share capital, फिर share allotment to share capital, फिर बैंक टू शेयर अलॉटमेंट, और सौ शेयर उसमें से माइनस हो जाएंगे। ध्यान रखिएगा इस बार पैसे हैं तीन तीन दो दो, ठीक है, तीन तीन दो दो। चलो फाइनल कॉल की तो एंट्री नहीं होगी तो कोई दिक्कत ही नहीं है। टोटल जो हमारे पास शेयर थे वो बीस हजार थे, तो बीस हजार इंटू तीन यानी कि हमें साठ हजार मिले होंगे, ठीक है। तो ये हो गए साठ हजार। फिर यहां पे तो कोई दिक्कत ही नहीं, ओवर सब्सक्रिप्शन का अभी हम क्वेश्चन कर नहीं रहे, पहले सिंपल समझते हैं। तो यहां पे भी साठ हजार, फिर यहां पर भी साठ हजार, फिर <laughs> यहां पे भी साठ हजार, अलॉटमेंट पे भी तो साठ हजार ही ड्यू होंगे, ठीक है। एंट्री हमारी वही है, bank to share capital, bank to share application होगी है, बैंक टू शेयर एप्लीकेशन, ठीक है। Then share application to share capital, then share allotment to share capital, ठीक है। ड्यू की एंट्री पहले, फिर बैंक की एंट्री पर अब सौ रुपए माइनस हो जाएंगे, तो सौ इंटू तीन यानी तीन सौ रुपए माइनस हो जाएंगे, ठीक है। तो उन्नीस हजार नौ सौ पर ही आपको पैसे मिले, तो तीन सौ रुपए अगर आप माइनस करेंगे साठ हजार में से तो फिफ्टी नाइन सेवन हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे भी फिफ्टी नाइन सेवन हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। अब फर्स्ट कॉल हुई है तो ड्यू की एंट्री होगी, तो बैंक टू शेयर अलॉटमेंट ना, share first call to share capital, क्योंकि ये फाइनल नहीं है इसलिए फाइनल वर्ड नहीं लग रहा। छोटी छोटी मगर मोटी बातों में इस बात को पक्का याद रखिएगा प्लीज, अदरवाइज सब कुछ बनते हुए भी आप दो रुपए हैं तो यहाँ चालीस आ जाएगा, सब कुछ बनते हुए भी आपके मार्क्स कट जाएंगे एक छोटी सी गलती की वजह से, ठीक है। तो ये चालीस हजार, बीस इंटू दो रुपए, फर्स्ट कॉल दो रुपए का था, देन यहाँ पे भी चालीस हजार, हमने कहा ओके। फिर अब क्या करें, अब आगे बढ़ते हैं बैंक में, पर यहाँ भी वो फेल हुए हैं सौ रुपए से, तो सौ रुपए कम हो जाएंगे, तो सौ इंटू तो यानी दो सौ रुपये हट जाएंगे, तो दो सौ रुपये अगर हटेंगे तो ये आ जाएगा थर्टी नाइन एट हंड्रेड, है ना। दो सौ रुपये तो माइनस करना कोई बड़ी बात नहीं है। पर अब सेकंड कॉल नहीं होगी, क्यों? क्योंकि वो मांगी ही नहीं गई है। तो देखिए bank account to share first call, अब आएगा शेयर फोरफीचर की बारी, तो शेयर कैपिटल हो जाएगा डेबिट, लेकिन आपने आठ रुपए मांगे हैं तो सिर्फ आठ से एंट्री होगी। इसका क्या मतलब भैया? तो देखिए शेयर कैपिटल में जब आप जाओगे तो सौ इंटू आठ, क्योंकि वो जो पर्सन फेल हुआ है उससे आपने अभी तक आठ ही रुपए मांगे थे, तो कैपिटल में आपने जो ड्यू की एंट्री डाली होगी वो आठ रुपए की ही डाली होगी, ठीक है। देख लीजिए अगर फिर भी कंफ्यूजन है, ये तो पहली स्टेज की एंट्री है, ड्यू की एंट्री यानी यहां जो शेयर कैपिटल गया होगा तो वो सौ रुपए वाला यहां भी गया होगा इंटू तीन से, ठीक है। फिर यहां पे ड्यू एंट्री है तो यहां पे भी आपने सौ रुपए इंटू तीन किया होगा, ठीक है। ड्यू की एंट्री में ही तो आप उसके नाम पे डालते हैं। फिर यहां पर भी आपने सौ इंटू दो किया होगा, तो देखिए सौ इंटू दो यानी दो तीन और तीन यानी आठ ही रुपए अभी तक आपने मांगे। तो टोटल जो आपने शेयर कैपिटल में ऐड किया वो कितना किया है, आठ सौ रुपए ऐड किया है। क्योंकि यहां प्रीमियम का कोई केस नहीं था तो कोई दिक्कत ही नहीं है, प्रीमियम का तो आएगा नहीं। फिर अलॉटमेंट पे वो फेल हुए, फर्स्ट कॉल पे फेल हुए, तो अलॉटमेंट पे अगर वो फेल हुए हैं तो हमारे पास कितना अमाउंट था, थ्री हंड्रेड, और फर्स्ट कॉल पे हमारे पास दो सौ, और बाकी जो था वो शेयर फोरफीचर में जो पैसा मिल गया तो तीन सौ।
और इस केस में हमें इसी पे ध्यान देना होता है, इसलिए मैंने ब्रैकेट में डाल दिया है। अब क्या करेंगे हम, इसको रीइश्यू करेंगे। रीइश्यू में 8 का था, 8.5 मिल गया, फायदा हुआ कि घाटा? फायदा ही हुआ ना। तो देखिए बैंक अकाउंट डेबिट में आपको कितने मिले, 8.5, यानी कि 100 इंटू 8.5, तो 850 रुपए। एक्चुअल में आपके पास जो कॉल्ड अप के लिए चीजें थी वो सिर्फ 800 की ही थी, क्योंकि आपने वही मांगी है, फाइनल कॉल अभी तक नहीं मांगी है। तो जाहिर सी बात है सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व में आपके 50 रुपए चले गए। ये 8.5 पर शेयर है, क्वेश्चन आपको कह ही रहा था, ये रहा, ठीक है। अब इसका क्या होगा, कैपिटल रिजर्व में जाएगा, इसमें भी कोई चक्कर नहीं है। क्यों? क्योंकि कोई दिक्कत है ही नहीं, यहां पर तो हमने प्रीमियम पे ही इशू किया है, तो फिर वही 300 रुपये यहां पर चले जाएंगे, कुछ माइनस होने की जरूरत नहीं है। जो इस क्वेश्चन में बेसिक पॉइंट था वो फाइनल कॉल नॉट मेड वाला पॉइंट था, ठीक है। अब मुझे उम्मीद है कि आप बेसिक चीजें समझ गए होंगे। प्रीमियम आ गया है, फाइनल कॉल, अ, मतलब अगर मान लो हमें माइनस करने के लिए नहीं आएगा तो ये डायरेक्ट चला जाएगा। यहां तक तो हम समझ गए, तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। स्टार्टिंग में इसलिए इजी क्वेश्चन थे। अब यहां पर बैलेंस शीट भी बनानी है, तो हमने कहा ओके बैलेंस शीट बनाते हैं। याद होगा आपको हमने फर्स्ट लेक्चर में बैलेंस शीट बनाना सीखा था। तो इसमें क्या होगा, सबसे पहले इशूड शेयर कैपिटल जो आपने इशू किया, तो इशू कितना किया था, 20,000 share at the rate of 10 each, ये आपका इशू था जो कि आपका आ जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर सीधा बाहर चला जाएगा 20,000, क्योंकि यहाँ कुछ और तो प्लस होना नहीं है। देन उसके बाद आता है आपका subscribed but not fully paid up, क्योंकि अभी भी फुली पेड अप नहीं है, तो आपने किया 20,000 share at the rate of 10 each, but सिर्फ 8 कॉल्ड अप है, तो फिर आप रुपीज 8 कॉल्ड अप लिखेंगे, ठीक है। तो जब आप 8 रुपीज कॉल्ड अप लिखेंगे तो वो यहां पर आ जाएगा आपके पास, कितना रुपया हो जाएगा हमारे पास, बट इसमें हमारा जो फोरफीचर है वो हमने शेयर फोरफिट कर दिया, तो यहीं पर आएगा अमाउंट, तो बीस आठ यानी कि ये हो जाएगा 16,000, ठीक है। तो ये हो गया 16,000, यहाँ तो कोई दिक्कत ही नहीं है, 16,000 नहीं 2 लाख और 1,60,000, ठीक है, आ गया। देन उसके बाद बारी आती है कैपिटल रिजर्व और सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व की। तो कैपिटल रिजर्व में कितने पैसे गए, इस बार हमारे पास जो वो था क्या बोलते हैं, जो कॉल्स इन एयर था वो यहाँ नहीं आएगा क्योंकि हमने उसको रीइश्यू कर दिया है। तो हमारे पास कैपिटल रिजर्व में गए थे 300 रुपए, तो यहाँ पे आ जाएंगे 300 रुपए। और सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व में कितने गए थे, तो देखिए यहाँ पे 50 रुपए गए थे, ये रहे, तो ये 50 रुपए अलग से आएंगे। इसीलिए मैंने आपको बताया था ना कि जब हम ये एंट्री करते हैं तो यहाँ सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व डेबिट करके सब कुछ कैपिटल रिजर्व में नहीं भेजते, उसका अपना एक यूज है, इसीलिए सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व अलग से आता है और उसका अपना एक बैलेंस है। तो 50 रुपए यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी लायबिलिटी साइड। अब एसेट साइड क्या आएगा, जो भी पैसा आपको बैंक में मिला है, तो अगर आप देखेंगे तो बैंक एंट्री में 60,000 प्लस 59,700 प्लस 39,800, इनको जोड़ लीजिए, साठ हज़ार, फिफ्टी नाइन सेवन हंड्रेड और थर्टी नाइन एट हंड्रेड। फिर हमें एक और रीइशू के टाइम पे भी पैसे मिले हैं बैंक में आठ सौ पचास रुपये, तो बस यहाँ पर आठ सौ पचास रुपये जोड़िए, तो टोटल हो जाएगा हमारे पास, इसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी। टोटल करो, टोटल जल्दी से जल्दी से जल्दी से। तो सात और आठ पाँच, तो ये हो जाएगा थ्री फिफ्टी, ठीक है। फिर कैरी दो इधर हो जाएगा, नौ नौ अट्ठारह, तो ज़ीरो, कैरी फिर से दो, छः और ये पाँच है ना, नहीं ये थर्टी नाइन होगा ना, हाँ, तो पाँच, आठ और छः चौदह और दो सोलह, ये लीजिए, ठीक है। तो आपके जो कैश एंड बैंक है यहाँ पर आपका आ जाएगा वन सिक्सटी थ्री फिफ्टी, ठीक है। तो अगर आप टोटल देखेंगे तो इनका जो टोटल है और ये एसेट का जो टोटल है बराबर है, बस इसी चीज़ को आपको यहाँ लिख देना है, यहाँ पे जाएगा और यहाँ पे जाएगा। तो शेयर कैपिटल में जो आपका अमाउंट था वो आपके पास था, क्रेडिट साइड पर आएगा ये एक लाख साठ हजार, ठीक है। देन उसके बाद आपके पास जो ये वाला अमाउंट है रिजर्व एंड सरप्लस, ये वाला जो अमाउंट जाएगा आपका वो जाएगा थ्री फिफ्टी, ठीक है। रिजर्व एंड सरप्लस में तीन सौ रुपये उसके और पचास रुपये उसके, क्योंकि रिजर्व एंड सरप्लस के अंदर जो हेडिंग आती है वो दोनों ही आती है, हमने वहां पे बना दिया है नोट्स टू अकाउंट्स में। और करंट एसेट्स में कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है, आप इसका डेबिट साइड लिख देते हैं। ऑल्दो यहाँ पर ऐसे डेबिट और क्रेडिट अमाउंट नहीं आना चाहिए, यहाँ पर ये पर्टिकुलर पर्टिकुलर आता है, क्या आता है, पर्टिकुलर और पर्टिकुलर, ठीक है। ये बात को आप ध्यान रखिएगा। Okay, then cash and cash equivalent है, तो ये तो हमें पता है कि कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का टोटल वन सिक्सटी थ्री फिफ्टी आ रहा है, हमने ये कैलकुलेट भी कर लिया है, ये देखिए सिंपल है ना, बस ऐसे ही करना है। तो अगर फॉर्मेट आता है तो आपको ऐसे बनाना है। वर्किंग नोट आपके पास ये है, बाकी ये जो लिखा है वो मैंने आपको पहले ही बता दिया, फिर से पढ़ लेते हैं। Final call of rupees two per share has not been made in the question, as such only rupees eight have been called up, therefore share capital account will be debited by rupees eight per share at the time of forfeiture of share. ये तो सिंपल सी बात है, जो आपने मांगा ही नहीं उसके लिए आप कैसे कहोगे कि वो फेल हो गए, ठीक है। तो बड़ा ही सिंपल है चैप्टर है। बेसिक पॉइंट यह है कि आपको ना बुक्स में बहुत सारे टफ टफ क्वेश्चंस दिए होंगे, खूब सारे लंबे लंबे क्वेश्चंस, अगर आप उसको टुकड़ों में काटेंगे, बेसिक बेसिक करेंगे तो फिर यूं बनेंगे, ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़ जाते हैं। अब अब देखिए, अब थोड़ा सा क्वेश्चन आने वाला है ट्रिकी। मैं चाहूंगा आपसे कि इस टाइप के क्वेश्चंस आपको पक्का करने हैं, एंड जो भी बुक्स होती है प्रीवियस क्वेश्चन पेपर्स की, ओसवाल की बुक आती है और भी बुक्स आती हैं, उन सब में आपको ये मिलेंगे। एग्जाम में एक क्वेश्चन पक्का ऐसा आता है यानी कि मैं मतलब 100% तो नहीं कह सकते, लेकिन 90, 95, 99% तो कह सकते हैं इस टाइप का क्वेश्चन पक्का आता है। भैया ये टाइप क्या है? इसमें आपको डायरेक्ट शेयर फॉरफीचर की एंट्री बोली है, शुरू से नहीं करना है, क्योंकि क्या होता है ना कि हम दो चार क्वेश्चन शुरू वाले कर लेते हैं तो एक रिदम बन जाती है, हाँ, शुरू से, शुरू से, शुरू से करना है तो सब कुछ पता चलता है। यहाँ पे डायरेक्ट शेयर फॉरफीचर की एंट्री करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे माइंड अलर्टनेस की बहुत जरूरत है, तो पावर ऑफ अलर्टनेस यही समझ में आती है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गिव जर्नल एंट्रीज। पहला, सी लिमिटेड फॉरफिटेड 800 shares. अगर 800 शेयर फॉरफिट किए तो 800 पे फेल हुए होंगे, दिमाग दौड़ाते रहना है। Of rupees 10 each issued at 30% premium. 30% premium है 10 ईच पे, यानी कि 3 रुपए प्रीमियम है। कितने रुपए प्रीमियम है? 3 रुपए। कैसे पता भैया? तो 10 इंटू थर्टी अपॉन हंड्रेड कर लो ना, सिंपल है ना बिड़ू, ठीक है। Now to be paid at the time of allotment, ये अलॉटमेंट पर है, हमें यह भी पता चल गया। अब for non payment of first call rupees 2 per share, the second and final call of rupees 2 has not been made called, यानी 2 रुपए फाइनल कॉल के तो मांगे ही नहीं, मांगे ही नहीं, और फर्स्ट कॉल पे वो सिर्फ फेल हो रहे हैं। इसका मतलब कि भैया प्रीमियम जो है वो बता रहे हैं अलॉटमेंट पे, और वो अलॉटमेंट पे फेल भी नहीं हुए, तो क्या प्रीमियम को लेना जरूरी है? तो आंसर इज नो। प्रीमियम को बोलो टाटा बाय बाय। और जो कॉल्ड अप वैल्यू है, यानी कि अगर ये 10 रुपए, क्योंकि अब मैं प्रीमियम को बाय बाय कर दूंगा तो इस 10 में माइनस करेंगे 2, क्योंकि वो तो मांगे ही नहीं गए, तो 8 हमारे पास कॉल्ड अप वैल्यू हो गई, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं थोड़े से ऐसे ही ट्रिकी होते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, फोरफिट हुए 800 shares, कितने shares? 800 shares, but out of this 200 shares were reissued at 8 paid for 8 per share. इसका मतलब क्या हो भैया कि हमने 800 शेयर फोरफिट तो किए, लेकिन रीइश्यू सिर्फ 200 किए, यानी कि फॉर्मूले का भी अब इस्तेमाल होगा। तो अब हम फॉर्मूला भी सीख लेंगे, उसको इंप्लीमेंट करते हैं तो ज्यादा याद भी रहता है, है ना। अब जब उन्होंने रीइश्यू किया तो 8 पेड अप हुआ और 8 ही मांगा गया था, ठीक है, 8 पेड अप हुआ, 8 ही मांगा गया था, यानी कि ये तो फुल फुल अमाउंट पे हो गया। तो बस फिर एंट्री करनी है। तो चलिए एक एक केस करके करते हैं। तो पहले इस वाले केस से स्टार्ट होते हैं। तो भैया जी शेयर कैपिटल में कितने shares थे? 800 shares थे। कितने रुपए थे भैया? 8 रुपए थे, क्योंकि सेकंड कॉल हुई ही नहीं, प्रीमियम आएगा ही नहीं क्योंकि वो अलॉटमेंट पर था और अलॉटमेंट पे वो फेल हुए नहीं थे, ठीक है। तो यहां पे आ जाएगा 6400। भैया फेल किस पर हुए थे वो? सेकंड कॉल पर। कितने रुपए का था? 2 रुपए का था ना सेकंड कॉल, तो यहाँ मतलब first call, sorry second call तो हुआ ही नहीं है। तो 800 इंटू 2 यानी कि 1600 रुपए यहां पर आ जाएंगे। तो इसका मतलब हुआ पैसे कितने मिले? तो अलॉटमेंट के भी पैसे मिल गए और एप्लीकेशन के भी पैसे मिल गए। तो कितने हैं? 2 माइनस किया तो 6 ही बचे, तो 6 के 6 मिले, तो 6 इंटू 8 यानी कि 48 डबल जीरो, ये पैसे मुझे मिल गए। अब सेकेंड एंट्री, सेकेंड एंट्री में हमें पार की केस है क्योंकि 8 मांगे 8 मिले, तो bank to share capital, simple है ये तो, bank to share capital. But, but जल्दबाजी में भूलना नहीं, अब सिर्फ 200 शेयर रीइश्यू किए हैं तो 1600 ही आएंगे, ठीक है। तो ये आ गया आपके पास 1600, यहां पर भी आ गया आपके पास 1600। कैसे? 200 इंटू 8। अब बारी यहां जाने की है। अब यहां पर कुछ ना कुछ तो आता, सिंपल करते तो यही का यही आ जाता, मगर ये जो अमाउंट है ये तो 800 shares पर आया ना भाई, ये जो अमाउंट है ट्रेवलर्स ये तो 800 shares पर आया है, तो इसका मतलब मैंने रीइश्यू सिर्फ 200 किए हैं, बाकी 600 की कैलकुलेशन बाद में होगी। अभी जो फोरफीचर से कैपिटल रिजर्व में अमाउंट ट्रांसफर होगा वो 200 शेयर के ऊपर होना चाहिए। कितने शेयर के ऊपर? 200 शेयर के ऊपर। तो इसकी वर्किंग कर लीजिए, ठीक है। वर्किंग नोट, वर्किंग नोट में आपको क्या करना है, calculation of amount of share forfeiture transfer to capital reserve, इसी का आपको निकालना है, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या था, सबसे पहले तो जो अमाउंट फॉरफिट हुआ, ठीक है, अमाउंट फॉरफिट कितना है, 4800। याद कीजिए हमने फॉर्मूला बनाया था। आओ फॉर्मूले साहब कहाँ हो आप, आ गए। ये देखिए शेयर फॉरफिट अमाउंट जो रिसीव हुआ divide by number of share जो फॉरफिट हुए और जो इनटू रीशूट हुआ, फिर जो पैसा हमको नहीं मिला at the time of reshoot वो माइनस होगा, पर इस बार तो ऐसा कुछ है ही नहीं, तो वो तो भूल जाइए माइनस वाला, हमको सिर्फ यहाँ पे ये निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा, तो ये हमारे पास 800 शेयर था, तो यानी कि 200 शेयर पे कितना बना, तो हम निकाल लेंगे, 4 है, 4 से इसको काटेंगे तो बनता है 1200, ठीक है, 1200 बनता है 200 के ऊपर, सिंपल सी बात है। 4 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 4800 आ जाएगा। तो बस फिर अब यहाँ पर हमें वही करना है, खत्म, बस इतू सा ही गेम है। तो यहाँ लिख दीजिए 1200, यहाँ पे भी लिख दीजिए 1200, ठीक है, क्योंकि हमने दो ही शेयर मतलब 200 शेयर ही रीइश्यू किए हैं। तो ये वाला अमाउंट कैसे निकालेंगे कि भैया जी जितने रीइश्यू किए हैं उसी का अमाउंट, उसी से रिलेटेड अमाउंट आपका शेयर फॉरफीचर में जाना चाहिए, ठीक है। तो ये बारह सौ, बारह सौ आ गया। वैसे भी आप 8 से डिवाइड करेंगे तो 600 पर शेयर, तो 200 के ऊपर ये पार पर है, तो बचा हुआ पैसा जितना भी है वो पूरा का पूरा हमारा फॉरफीचर में चला जाएगा। अगर यहां पर शेयर फॉरफीचर कहीं लिखा होता, यानी 8 होता और 7 कॉल्ड अप होता तो 1 रुपया, तो 1 इंटू दो सौ यानी 200 रुपये इसमें से फिर तब माइनस होते। वो भी करेंगे ताकि आप कंफ्यूज ना हो, मैं बोल रहा हूं ताकि आपके दिमाग में चली जाए कि हाँ ऐसा ऐसा कुछ होने वाला है, ठीक है। चलिए अब सेकंड केस को समझते हैं। तो सेकंड केस हमसे क्या कह रहा है, D limited forfeited 800 shares of 10 each. D limited है, 800 shares ही हुए हैं, 30% प्रीमियम 10 रुपए के हिसाब से यानी 3 रुपए प्रीमियम है हमारा फॉर नॉन पेमेंट। अब देखिए for non payment of allotment money of rupees 5 per share.
अलॉटमेंट पे भी फेल हो गए हैं और अलॉटमेंट पे ही प्रीमियम भी है और पांच रुपए है, तो इस पांच को अगर काटेंगे तो दो रुपए अलॉटमेंट के, तीन रुपए प्रीमियम के हैं। ठीक है, चलिए फिर and first call of rupees two per share, the second call of rupees two per yet not called, यानी इस केस में भी सेकंड कॉल तो मांगी ही नहीं गई, तो फिर से क्वेश्चन आठ से ही शुरू होगा। Now out of these 200 shares were reissued fully paid for rupees 11 per share, यानी कि दस मांगे ग्यारह मिल गए भैया, यानी कि प्रीमियम भी आएगा। तो अब ध्यान से देखिए इसको कैसे करेंगे। ठीक है, हालांकि ये बारह सौ वाली वर्किंग तो हमने यहीं कर लिया, पर अब अमाउंट चेंज होगा तो वर्किंग दोबारा करनी पड़ेगी। ठीक है, तो देखिए मैं वर्किंग इस बार यहीं पे कर दूंगा। तो यहां पे शेयर कैपिटल जाएंगे आठ सौ, इस बार भी भैया आठ से ही मल्टीप्लाई करना क्योंकि फाइनल कॉल अभी भी नहीं हुई है। मैंने कहा ओके जी ओके, क्या बात है, पावर ऑफ अलर्टनेस इतनी जल्दी आ गई। <laughs> चलिए फिर सिक्योरिटीज प्रीमियम अकाउंट, इसमें कितना जाएगा, तो जाहिर सी बात है आप आठ सौ शेयर पर फेल हुए, पर जितना प्रीमियम अमाउंट था उतने पर ही जाएगा। तो आठ सौ प्रीमियम अमाउंट था हमारा थर्टी परसेंट यानी कि तीन रुपए, तो ये आ गया हमारे पास चौबीस सौ। ठीक है, यहां पर भी कोई दिक्कत नहीं है। देन अलॉटमेंट में कितना जाएगा, तो अब अलॉटमेंट में पैसा जुड़ कर आएगा, यानी कि हमारे पास आठ सौ इंटू फाइव आएगा। क्यों? क्योंकि प्रीमियम यहां पर आया हुआ है। अगर प्रीमियम यहां पे नहीं आता तो यहां पे इसकी जरूरत नहीं पड़ती, तो यानी कि चार हजार रुपए यहां चलेगा। ठीक है, फिर हम कॉल से फेल हो गए हैं। कॉल हमारे पास कितना था, दो रुपए के हिसाब से था, तो आठ सौ इंटू टू, ठीक है, आठ सौ इंटू टू। देखिए क्वेश्चन पे ध्यान से, दो रुपए इसके नहीं बुलाए गए थे और ये दो ही रुपए का था। ठीक है, तो आठ सौ इंटू टू, तो आठ सौ इंटू टू में चले जाएंगे हमारे पास सोलह सौ रुपए। बाकी जो पैसा बचा वो शेयर फॉरफीचर का हो गया। अगर वैसे भी गिनेंगे तो आठ और तीन ग्यारह, तो पांच और दो सात हुए, दो अभी हमने मांगे नहीं है, तो सात और ग्यारह माइनस करें तो चार रुपए बचा। चार इंटू आठ सौ कर देंगे तो भी आपका शेयर फॉरफीचर वाला अमाउंट आ जाएगा, आठ सौ इंटू फोर। ठीक है, तो हमारे पास कितना आ जाएगा, बत्तीस सौ, थ्री टू डबल जीरो। इसकी टोटलिंग करेंगे तो चार और एक पाँच, पाँच और तीन आठ, आठ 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 आठ, सब कुछ सही है। फिर आती है भाई सेकंड की, इस बार प्रीमियम हुआ तो bank to share capital to securities premium, तो बैंक में हमारे पास कितने जाएंगे, ग्यारह रुपए के हिसाब से। पर फिर से क्वेश्चन हमें सिर्फ दो सौ ही रीइश्यू करने के लिए कह रहा है। क्वेश्चन ने हमसे कितने रीइश्यू करने के लिए कहा है, दो सौ, तो सिर्फ दो सौ ही जाएंगे। देन दो सौ इंटू ग्यारह कितना हो गया, बाईस सौ, दो हजार यहां पर आ गया और दो सौ यहां पर आ गया। ठीक है, एक रुपये हमारा सिक्योरिटीज प्रीमियम है, दो सौ हमारे पास शेयर कैपिटल में जाएंगे और जो टोटल पैसे मिले वो बाईस सौ मिल गए। ठीक है, फिर क्या करेंगे भैया, यहां पर एंट्री डालेंगे। इसकी वर्किंग नोट यहीं कर लेते हैं। अब तो सिंपल ही है क्योंकि पूरा वर्किंग नोट तो बनाने की जरूरत नहीं है। बत्तीस सौ है, ये आठ सौ के ऊपर है, तो दो सौ के ऊपर कितना होगा, फोर, फोर से इसको काटेंगे तो आठ सौ, यानी कि अब की बार यहां पर जो पैसे जाएंगे वो आठ सौ जाएंगे, वो आठ सौ जाएंगे। सिंपल, ठीक है। कहीं कोई कंफ्यूजन? ये वर्किंग तो अब अपन सीख गए ना। अब अगर मेरे को समझाते वक्त आपको थोड़ा भी कंफ्यूजन हुआ हो, क्योंकि नए में होता है, क्योंकि आदमी जब समझा रहा होता है तो बिना प्रैक्टिस के ना थोड़ा सा दिमाग में याद नहीं रहता। अब हमने क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व कर लिया तो आपको दिमाग में याद भी रहेगा, ठीक है। और फिर अभी हम वो भी वाला भी माइनस वाला भी करेंगे, ऐसा नहीं है, तो एक एक करके करते जाते हैं। नाउ अब देखिए, Y limited forfeited one thousand share of ten each, एक हजार share at ten premium, ten percent premium का मतलब क्या हुआ, एक रुपए प्रीमियम है। To Shyam ji rupees nine called up, देखिए देख लीजिए ध्यान से, नाइन कॉल्ड अप बोल दिया है, नाइन कॉल्ड अप बोल दिया है, तो भैया शेयर कैपिटल जो है वो नौ रुपए से जाएगा पहली एंट्री में जब फॉरफिट करेंगे, याद रखिएगा। On which he did not pay three on allotment including premium, allotment में तीन रुपए हैं, यानी कि ये जो तीन है कैसे हैं, टू प्लस वन है, ठीक है, including premium, and first call of rupees two. Out of these six hundred shares were reissued at to Ram as fully paid for eight per share. एक आदमी है राम जिनको इन्होंने फुली पेड यानी दस का शेयर आठ में दिया, ठीक है, एक आदमी हो गया। दूसरा two hundred shares to Dham as fully paid up twelve at different intervals, यानी कि हजार शेयर इनके पास हैं, पर इन्होंने जब रीइश्यू किया तो राम जी को छह सौ किया, धाम जी को दो सौ किया, ठीक है, धाम जी को कितना किया है, दो सौ किया है, यानी कि अभी पूरा तो रीइश्यू भी नहीं किया, पर दोनों अलग अलग इंटरवल में किए गए हैं, तो रीइश्यू की एंट्री दो बार आएगी, एक बार जब राम जी आएंगे, एक बार जब धाम जी आएंगे, छह सौ की अलग, दो सौ की अलग, याद कर लीजिए, ठीक है, फिर से देख लीजिए, एक हजार का है, दस ईच है, बट नाइन कॉल्ड अप है, जिसमें से तीन और दो, तीन और दो, यानी दो रुपए यहां और तीन रुपए यहां पर वो फेल हुए हैं। और हमें सेकंड कॉल के बारे में कुछ भी नहीं बोला, तो हम मानेंगे कि फर्स्ट कॉल पे ही बात खत्म हो गई होगी, हमें कुछ भी नहीं मालूम, तो जो भी पैसा बचा वो सारा शेयर फोरफीचर में चला जाएगा। फिर सेकंड एंट्री होगी रीइश्यू की, वो दो बार होगी, फिर हम देखेंगे कि फोरफीचर में कितना जाना है। तो चलिए फिर कुर्सी की पेटियां बांध लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी है। तो देखिए सबसे पहले हम यहां आएंगे, यहां तो दिक्कत यही है कि वन थाउजेंड इंटू नाइन होगा। नाइन क्यों होगा भैया, टेन क्यों नहीं है? क्वेश्चन ने कहा है कि सिर्फ नाइन ही मांगे हैं अभी तक, यानी एक सेकंड कॉल का होगा या जो भी रीजन हो नहीं मांगा है अभी। हालांकि और इसलिए अगर आप थोड़ा सा भी समझदारी लगाएंगे तो जाहिर सी बात है कि वो सेकंड कॉल का होगा, इसीलिए नहीं मांगा है ना। नाउ सिक्योरिटीज प्रीमियम में जाएगा क्या पैसा इस बार? अलॉटमेंट से फेल हुआ है भैया, एक रुपए के ऊपर तो आएगा ना। ओके, यही तो जानना है, यही तो सुनना है, ठीक है। तो यहां पर आ जाएगा आपके पास नाइन थाउजेंड, यहाँ पे आ जाएगा आपके पास वन थाउजेंड, ठीक है, वन थाउजेंड शेयर से ही फेल हुआ है ये, ठीक है, और एक रुपये ये रहे, वन थाउजेंड शेयर से ये फेल हुआ था। नाइन हमें कॉल्ड अप लिखा हुआ है, ठीक है, ओके। अब उसके बाद अलॉटमेंट पे, तो अलॉटमेंट पे one thousand into three, two plus one, ठीक है, फिर कॉल पे वन थाउजेंड इंटू टू, देख लीजिए, ठीक है, two rupees on call and on which he did not pay three rupees of allotment including premium. अगर यहाँ इंक्लूडिंग प्रीमियम नहीं लिखा होता तो फिर तीन प्लस वन यानी चार होता, लेकिन यहाँ इंक्लूडिंग प्रीमियम है तो टू प्लस वन है, इसीलिए मैं अलग से बार बार लिख रहा हूं ताकि आपको ये बात याद रहे, भूलना नहीं है, ठीक है। चलिए तो बस फिर यहाँ तो कोई दिक्कत ही नहीं हुआ, तीन और दो पाँच हजार आ जाएंगे यहाँ पर, तो तीन हजार यहाँ पर और टू थाउजेंड यहाँ पर। इसका मतलब है कि शेयर फॉरफीचर में जो बचा हुआ पैसा हुआ तो फाइव थाउजेंड शेयर फॉरफीचर में चला जाएगा, ठीक है, नो इश्यूज। अब उसके बाद आगे बढ़ते हैं, तो अब देखिए, अब यहां पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहां पे ध्यान दीजिएगा कि 600 shares वर रीइशूड, 600 शेयर रीइशू हुए हैं, तो 600 से एंट्री होगी और 8 पर शेयर हमको मिला है और मांगा फुली पेड अप था, यानी हमने मांगा पूरा था, तो यानी कि 600 यहां पर कितना जाएगा शेयर कैपिटल में, 600 इंटू दस यानी कि 6000 हमने मांगा, हमें 8 ही मिले, तो 4800 हमें मिले। और ये देखिए पहली बार आ रहा है, इसलिए यहां पे ध्यान दीजिएगा, ये डेबिट होगा, पहली बार आ रहा है, शेयर फॉरफीचर अकाउंट डेबिट होगा। और ये वाला है नॉट रिसीव्ड, पहली बार आया है तो ध्यान से देखिएगा, बारह सौ रुपए, भैया पहली बार आया है डब्बे में डाल दो, मैंने कहा ओके ओके ओके, ये लीजिए, डाल दिया भाई, डाल दिया, ठीक है। तो ये यहां पर चला गया, तो ये हमें नहीं मिले हैं तो इसमें से माइनस होंगे, ये बात याद रखना है हमें, लेकिन पहले इसको देखेंगे उसके लेवल पे लाने के बाद, ठीक है, क्योंकि ये जो है ये 1000 शेयर के ऊपर है और ये जो है 600 शेयर के ऊपर है, ठीक है। अब इसका हम फॉरफिट करेंगे, ठीक है, 600 के ऊपर, क्योंकि डेट्स अलग है तो दोनों की एंट्रीज अलग होंगी, देखिए इसकी अलग होगी और इसकी अलग होगी, ओके। अब यहां पे कर लेते हैं, तो देखिए सबसे पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, वर्किंग नोट पे जाना पड़ेगा, क्योंकि आपको देखना है कि 600 शेयर 5000 पे कितना बन रहा है। तो देखिए आप वर्किंग नोट यहीं पर बना लेते हैं हम, वर्किंग नोट, ठीक है, वर्किंग नोट यहां पर है, ये रहा, मैंने वही कहा वर्किंग नोट के लिए कहाँ चला गया, पहले केस में वर्किंग नोट बनेगा, तो वर्किंग नोट में हम सीधा निकाल दे रहा हूं मैं, तो आया था हमारे पास 5000, ठीक है, अपॉन कितने shares पे, 1000 shares पे, और मुझे चाहिए 600 shares पे, तो इंटू सिक्स हंड्रेड, तो हमारे पास अमाउंट कितना जाएगा, थ्री थाउजेंड, है ना, यानी कि 600 शेयर पे ये थ्री थाउजेंड का अमाउंट बनता। बट हमने रीइश्यू करते समय कितने का लॉस झेल लिया है, बारह सौ का लॉस झेल लिया है, तो इसमें से माइनस करेंगे हम बारह सौ रुपये, ठीक है, शेयर फॉरफीचर नॉट रिसीव्ड, ठीक है, ये बात याद रखनी है। पहला ही क्वेश्चन हम ऐसा कर रहे हैं, तो दोबारा से देख लीजिएगा कि जो हमने एंट्री यहां पर की है, हमने जो एंट्री यहां पर की है, तो ये जो बारह सौ रुपए हैं वो हमें नहीं मिले हैं। तो पहले हमने पांच हजार का देखा कि ये तो एक हजार के ऊपर पांच हजार बन रहे हैं, तो छह सौ के ऊपर कितने बनेंगे, तो जाहिर सी बात है तीन हजार बनेंगे। तीन हजार में से ये बारह सौ हमें यहां पर और लॉस हो गया, तो हम उसको माइनस करेंगे, फिर जो पैसा बचेगा, फिर जो पैसा बचेगा उसको हम यहां पर भेज देंगे। तो कितना पैसा बचा भैया, अट्ठारह सौ बचा है, तो ये लीजिए अट्ठारह सौ, ये लीजिए अट्ठारह सौ, ठीक है। अब आती है बारी दूसरे बंदे की। दूसरा बंदा क्या कह रहा था हमसे, दूसरा बंदे ने हमसे कहा है कि two hundred shares to Dham as fully paid up twelve, यानी कि प्रीमियम पे बेचा, तो यहां तो कोई दिक्कत ही नहीं है, यहां पे प्रीमियम की एंट्री होगी और सिर्फ दो सौ का हमें परसेंटेज निकालना है, तो पहले हम वही निकाल लेते हैं, ठीक है, तो पहले हम वही निकाल लेते हैं, फर्स्ट के बाद सेकंड। सेकंड में हमें कुछ नहीं करना है, फाइव थाउजेंड अपॉन वन थाउजेंड इंटू दो सौ के हिसाब से, यहाँ पे फेल वेल का तो कोई चक्कर ही नहीं है, शेयर फॉरफीचर वाला कोई अमाउंट ही नहीं आना है क्योंकि प्रीमियम पर है, तो ये लीजिए भैया जी वन थाउजेंड आ गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, दो जीरो से एक जीरो यहाँ का पाँच सौ इंटू टू वन थाउजेंड, बस फिर चलो ये क्वेश्चन भी बन गया। ऐसे क्वेश्चंस आपको करने हैं, करने हैं, करने हैं। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जरूर कीजिएगा क्योंकि उसी से आपकी बात बनेगी। ग्यारह रुपए थे, बाईस सौ ग्यारह नहीं बारह थे, तो चौबीस सौ आएगा ये, तो ये हो गया चौबीस सौ। तो यहाँ तो अपने वही दो हज़ार रुपये ही जाएंगे और क्या बोलते हैं दो रुपये का प्रॉफिट है, यानी कि चार सौ रुपये यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है, देख लीजिए बारह रुपये है, दस का था, दो का प्रॉफिट यानी सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व में जाएगा और दस रुपये वहां जाएगा। कितने शेयर से फेल हुए तो दो सौ शेयर से फेल हुए, तो दो सौ इंटू दस, दो हजार शेयर कैपिटल, दो सौ इंटू दो, चार सौ आपके सिक्योरिटीज प्रीमियम रिजर्व, और दोनों का टोटल चौबीस सौ रुपये आपको बैंक में मिल गए। मुस्कुराने का मौका, रीइश्यू में फायदा हो गया है भैया जी, कुछ तो पैसे ज्यादा मिल गए। अब इधर रिजर्व में जाएगा तो इसका हमने कैलकुलेशन कर लिया है, कैलकुलेशन कितना आया है वन थाउजेंड, तो चलो फिर यहाँ पे वन थाउजेंड लिख देते हैं, बस खत्म, बस खत्म, इतना ही करना होता है। तो हमने प्रीमियम भी देख लिया, शेयर फॉरफीचर जो आता है वो भी देख लिया, फॉर्मूला लगा के भी कर लिया, अगर दो बार आ गया रीइश्यू तो देख लिया है। तो कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है, अगर रीइश्यू हो रहा है तो आपको देखना है कि कितने शेयर रीइश्यू हो रहे हैं। अगर पार ही पार है, मतलब हजार पे फेल हुए, हजार ही रीइश्यू हो रहे हैं, तो कोई भी दिक्कत नहीं है। आपको देखना है कि पहले एंट्री में शेयर फॉरफीचर अमाउंट कितना गया, दूसरी एंट्री में शेयर फॉरफीचर अमाउंट कितना गया, इनको माइनस करना है, जो भी पैसा बचा वो कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर हो जाएगा, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर कम हुआ तो कैलकुलेशन करनी पड़ेगी कि भैया जो पहली एंट्री है उसमें 1000 शेयर के ऊपर शेयर फॉरफीचर में कितना रिसीव हुआ वो दिख रहा है। दूसरी एंट्री जो रीइश्यू किया गया है वो अगर 500 के ऊपर किया गया है तो जो अमाउंट आ रहा है वो 500 के बेस पे आ रहा है, तो जो पहली एंट्री का जो अमाउंट है उसको 500 के बेस पे पहले निकालो और फिर वो कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करो। ठीक है, चलो बूझे, मुझे उम्मीद आप करेंगे हाँ जी। चलिए अब करते हैं थोड़े बड़े क्वेश्चन ताकि आपका भी मन लगे। नाउ कॉन्सेप्ट स्टेशनरी लिमिटेड, ठीक है, बड़ा क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। इनवाइटेड एप्लीकेशन फॉर इश्यूइंग, क्योंकि अब हम वर्किंग भी करेंगे, वो बड़ी सी वर्किंग, क्योंकि अब मुझे उम्मीद है कि आप एकदम हष्टपुष्ट हो चुके हो, चीजों को समझ चुके हो। Now share of rupees 10 each at a premium, यानी कि कॉन्सेप्ट स्टेशनरी ने इनवाइट किया है तीन लाख, तीन लाख शेयर मांगे उन्होंने, प्रीमियम पे 3 पर शेयर है। The amount were payable as follows, 10 each है, प्रीमियम 3 है, यानी टोटल 13 रुपए हो गए। ठीक है, नाउ एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट पे वो 7 रुपए मांग रहे हैं। Then first and final call पे बैलेंस मांग रहे हैं। बैलेंस का मतलब क्या हुआ, 13 है तो 7, तो ये 3 प्लस 3 होगा, 3 प्लस 3 होगा, 3 प्रीमियम के और 3 यहां मांगे होंगे। ठीक है, शेयर कैपिटल में 3 रुपए, 3 रुपए प्रीमियम के। ओके, चलिए अब एप्लीकेशन देखिए कितने मिल गए, 4 लाख एप्लीकेशंस मिल गए। हमने कहा okay, shares and allotted was allotment was made as follows. अब ध्यान दीजिए अलॉटमेंट कैसे हुई है, क्योंकि यहां पे वर्किंग स्टार्ट हो रही है। ठीक है, तो देखिए टू दी एप्लीकेंट्स 80,000 के लिए 80 के 80 दे दिए इन्होंने। ठीक है, और एप्लीकेशन 40 के लिए निल दिया, खत्म। बाकियों के लिए इन्होंने बोला कि भाई हम प्रोराटा बना दे रहे हैं, यानी कि 3 कैटेगरी है, 80 को 80 दिया, उनका तो बात ही खत्म, 40 को वापस कर दिया बैंक में, बाकियों का प्रोराटा बन रहा है। तो हमें देखना पड़ेगा कि प्रोराटा कैसे क्या बन रहा है, तो उसकी वर्किंग में जाएंगे, पहले क्वेश्चन अच्छे से पढ़ लेते हैं। Now excess money received with the application was adjusted towards the sum dues on first and final call. देखिए अब यहां पर पहले ही केस एप्लीकेशन अलॉटमेंट है, तो जो एडजस्टमेंट हुआ होगा वो फर्स्ट एंड फाइनल कॉल में ही हुआ होगा, है ना। एडजस्टमेंट तो अगले में होता है ना, तो पहली में नहीं अगले में हो रहा है। यही छोटी छोटी सी चीजें हैं कि क्वेश्चन इजी होता है पर हमें कंफ्यूज कर देता है, अरे यार हम तो अलॉटमेंट से करते थे, वो सेकंड एंट्री में टू शेयर अलॉटमेंट लिखना चाहिए था। नहीं, पहली स्टेज में एप्लीकेशन अलॉटमेंट है, तो आपने जो एक्स्ट्रा रिसीव किया वो नेक्स्ट स्टेज के लिए किया होगा, तो नेक्स्ट स्टेज के याद रखना पड़ेगा, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल है ये। ठीक है, चलिए भैया इसको कॉल्स इन एडवांस भी कह सकते हैं। नाउ अमित, अब देखिए क्या है, Amit who belong to category 1, category 1 कौन सी है, 80 से 80, तो यानी यहां तो कोई दिक्कत नहीं है, इसने कोई एक्स्ट्रा पे नहीं किया है। Was allotted 4000 shares and Vinny who belong to category 3, यानी ये वाली कैटेगरी अब हमें निकालनी पड़ेगी। हमने कहा ओके। वॉज अलॉटेड, देखिए वर्ड क्या है, अलॉटेड, अप्लाइड नहीं है, तो हमें अप्लाइड भी निकालना पड़ेगा, क्योंकि अलॉटेड अगर इतना है तो अप्लाई कितना था वो देखना पड़ेगा। Fail to pay the first and final call money, ठीक है। तो देखिए हमारे पास अमित जी हैं जो फर्स्ट कैटेगरी से हैं 4000 shares के लिए, एंड विनी है who belong to category 3 was allotted 4400 shares, failed to pay first and final call money. Their shares were forfeited. The forfeited shares were reissued at 7 per share fully paid up. Fully paid up का मतलब है कि भैया जी 7 रुपए पर हमको पैसे मिले हैं, हमने 10 मांगे थे, ठीक है। Pass necessary journal entries for the above transactions. हमने कहा ओके। सबसे पहले वर्किंग पे जाते हैं ताकि वर्किंग समझ में आ जाए। तो वर्किंग नोट, सबसे पहले तो हमें कैटेगरी में बांटना पड़ेगा। तो फर्स्ट 80 थे, 80 ही दिए, ठीक है। यहां पे टोटल कितना आना चाहिए, 3 लाख आना चाहिए, है ना, और यहां पे टोटल 4 लाख आना चाहिए, ठीक है, क्योंकि ये इशूड थे और ये अप्लाइड है। फिर सेकंड में 40 वालों को 0 दिए, फिर अब यहां कितने बच गए, थर्ड केस कितने का बचा, 120, यानी कि 180, है ना। तो 1,80,000 वालों को कितना दिया, तो 80 माइनस कर दिया, 4 लाख में से 80 माइनस किया तो 320, ठीक है। यानी कि हमारे पास तीन बीस ही आएगा ना, 40 में से 40 को वापस कर दिया तो शेयर कैपिटल में हमारे पास ये चला गया, ये हमारे पास बैंक में चला गया है, ठीक है। तो ये हमारे पास, इनको एक मिनट, ये उल्टा हो गया है, इनको आपने सेकंड केस में किसी को कुछ दिया ही नहीं और आए कितने थे, 40,000 आए थे, ठीक है। तो यहां पर अब बनेगा 2,20,000 और यहां पर बन जाएगा 2,80,000। प्लीज इसको ध्यान से देखिएगा, मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, ठीक है, फिर से रिपीट कर रहा हूं मैं, आप ध्यान से देखिए। उन्होंने कहा कि भैया 80 वालों को 80 दिए, 80 अप्लाइड है 80 दिए, 40 अप्लाइड है 0 दिए, 280 बचा कितना, 4 लाख में से इन दोनों में से, इन दोनों में से इसको माइनस करेंगे तब ये आएगा, ठीक है। ये प्रोराटा के लिए हमें चाहिए क्योंकि प्रोराटा इस पर बना है, है ना। फिर यहां पे जाहिर सी बात है इन दोनों को इसमें से माइनस करेंगे तो हमारे पास ये वाला आएगा, ठीक है। तो ये भी आ गया, ये भी आ गया, इस पर प्रोराटा बना है, यानी विनी जो फेल हुई है उनका जो रेशियो है वो ये है, ठीक है। अब क्या करना होगा हमें, अब कैलकुलेशन करनी होगी। तो देखिए अमित जी जो फेल हुए उसमें कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ना उसमें कोई प्रोराटा ना कुछ, डायरेक्ट मल्टीप्लाई करेंगे हमें पता चल जाएगा वो कितने पर फेल हुए हैं। अगर देखना चाहे तो अभी ही निकाल सकते हैं हम। तो जाहिर सी बात है अगर उन्होंने सेकंड कॉल नहीं दिया है तो टोटल उन्होंने 6 रुपए नहीं दिए हैं इंटू 6, यानी कि ये तो 24,000 से फेल हुए, ठीक है।
बट विनी जी में कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। क्यों कैलकुलेशन करनी पड़ेगी? क्योंकि विनी जी को अलॉट तो 4400 हुए हैं, तो अगर देखा जाए तो हम यहां पे इंटू सिक्स करें बात बन जानी चाहिए, लेकिन नहीं, क्योंकि इन्होंने अप्लाई ज्यादा किए होंगे, है ना। रेशो से समझ में आ रहा है कि भाई जिन्होंने 2,80,000 के लिए भेजा उनको 2,20,000 दिए हैं, तो यानी कि ज्यादा के लिए अप्लाई किए थे, कम मिले हुए हैं। तो देखिए यहां पर हम क्या करेंगे, विनी अप्लाइड फॉर, विनी है वेनी है, वेनी, ठीक है, यहां पे इसको ऐसे कर लेते हैं, वेनी अप्लाइड फॉर, वेनी अप्लाइड कितने के लिए अप्लाई किया उन्होंने, तो उसके लिए 4400 इंटू हमारे पास आ जाएगा, जो बड़ा वाला अमाउंट होता है वो ऊपर जाता है, याद है ना आपको अप्लाइड निकालने के लिए। हमने इसको थर्ड लेक्चर में कंप्लीट किया है, प्लीज अगर आपको नहीं याद है तो वो लेक्चर जरूर देखिए, है ना, हर लेक्चर की अपनी एक इंपॉर्टेंस होती है। नाउ तो हमें मिल जाएगा अप्लाइड फॉर, तो इसके लिए तो भैया जी पापड़ बेलने पड़ेंगे, नहीं इतने भी नहीं बेलने पड़ेंगे, ठीक है, तीन जीरो चार जीरो तो यही कट गया, ठीक है। फिर ये काटेंगे अपन तो ये हो जाएगा इलेवन, ये हो जाएगा टू टू डबल जीरो, फिर ये हटेगा तो ये हो जाएगा दो सौ, ठीक है। दो सिंपल हो गया ये तो फिफ्टी सिक्स होगा ना, ये फिफ्टी सिक्स डबल जीरो, यानी ये पैसे मतलब ये shares उन्होंने मांगे थे, तो इस शेयर के ऊपर उन्होंने पैसे दिए होंगे, तो यानी कि देयरफॉर अब देखिए फाइव सिक्स डबल जीरो उन्होंने अप्लाई किए, ठीक है, इसमें से जो हमारे पास चार हज़ार चार सौ shares थे ये तो उनको अलॉट हो गए, तो भैया चार हज़ार चार सौ शेयर पे तो उनको पैसे देने ही थे, तो यानी कि जो उन्होंने एक्स्ट्रा पे किए वो कितने किए, तो बारह सौ के ऊपर पे किए। अगर बारह सौ के ऊपर उन्होंने एक्स्ट्रा पे किए तो हमें क्या करना पड़ेगा, तो हमें भैया जी इंटू सेवन करना पड़ेगा, यानी आठ हजार चार सौ जो हैं वो उन्होंने एक्स्ट्रा पे किए हैं। तो एक्चुअल में अब देखिए कॉल्स पे जो वो फेल हुए हैं वो पूरा फेल नहीं हुए, क्योंकि आठ हजार चार सौ तो उन्होंने दे दिए, तो भैया फेल कितने से हुए थे, देयरफॉर अमाउंट या एक्चुअल लिख देते हैं, actual amount not received from Veni ji, ठीक है। कैसे आएगा तो देखिए हम क्या करेंगे, हमारा अमाउंट आएगा तो चार हजार चार सौ इंटू सिक्स छब्बीस चार सौ माइनस ऑलरेडी रिसीव्ड कितना है आठ हजार चार सौ, यानी कि एक्चुअली अगर देखा जाए तो अट्ठारह हजार रुपए से वो एक्चुअल में फेल हुई हैं। सिंपल है, ठीक है, कोई दिक्कत यहां पर है ही नहीं। छब्बीस चार सौ हमें मिलने चाहिए थे उनसे फर्स्ट कॉल के केस पर, पर हमें उन्होंने आठ हजार चार सौ ऑलरेडी दे रखे, यानी अट्ठारह हजार से वो फेल हो गई हैं, ठीक है। अब ये तो वेनी जी का आ गया, और फिर हम यहां पर निकाल देंगे उनका भी, जिनका नाम क्या था, वेनी जी के साथ साथ अमित जी, तो अमित जी का भी निकाल दीजिए यहां पर।
Amit not paid amount, ठीक है। तो वो कितने से फेल हुए, तो वो हुए हैं हमारे चार हज़ार इंटू छः, यहाँ तो कोई दिक्कत ही नहीं है, उनका पता ही है कॉल पे फेल हुए हैं वो, तो ये हो गए चौबीस हज़ार, यानी कि वो इतने से फेल हो गए, ठीक है। चार हज़ार इंटू छः चौबीस, ये चौबीस हज़ार होगा, है ना, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ओके भैया जी, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें देखना पड़ेगा कि अलॉटमेंट पे अमाउंट जाना कितना चाहिए था। तो इस सबको कैलकुलेशन तो हमारी हो गई खत्म, जो मेजर कैलकुलेशन थी वो हमारी हो गई खत्म। अब actual amount received on allotment ये हमें निकालना है, ठीक है, यही हमें निकालना है ना भैया जी। तो अब क्या करें, तो total amount due, total amount due on allotment, allotment की जगह यहां पर लिखा जाएगा, ओहो ये बात ध्यान रखिएगा, छोटी छोटी मगर <laughs> मोटी बातें, कि जहां जहां पे मैं अलॉटमेंट लिख रहा हूं वहां वहां पे एक्चुअली आपको लिखना पड़ेगा फर्स्ट एंड फाइनल कॉल, ठीक है। ये छोटी छोटी मगर मोटी बातें हैं। अमाउंट रिसीव्ड फ्रॉम एनी, ठीक है, ठीक है, यहीं पर बस एक ही जगह गड़बड़ हुई है, बाकी कहीं पर नहीं हुई है, ठीक है। मैं इसको, अरे भैया दूसरे कलर में डाल दो ताकि याद रहे, मैंने कहा ओके ये लीजिए, ठीक है, दूसरे कलर में डाल दिया। टोटल अमाउंट ड्यू, ये छोटी छोटी मगर मोटी बातों में आता है क्योंकि हमको ध्यान रखना है हर बार क्या होता है, अलॉटमेंट अलॉटमेंट याद है <laughs> तो फर्स्ट एंड फाइनल कॉल इस बार भूल गया। तो amount due on first and final call कितना है, तो ये तो हमें पता है कि हमें चाहिए थे टोटल जो हमें मिले हैं, हमें चाहिए थे थ्री लैक्स, ठीक है, थ्री लैक्स के ऊपर ही होगी एंट्री, फोर लाख का तो एडजस्टमेंट हो चुका है, तो थ्री लाख इंटू इंटू हमारे पास जो प्राइस था वो था सेवन, तो थ्री लाख इंटू सेवन यानी कि दो लाख दस हजार रुपये हमें मिलने चाहिए थे, ठीक है। थ्री लाख इंटू सेवन यानी कि दो लाख दस हजार हमें मिलने चाहिए थे, इक्कीस लाख हुआ, ठीक है, थ्री लाख इंटू सेवन यानी कि इक्कीस लाख, तो इक्कीस लाख ट्वेंटी वन लाख हमें मिलना चाहिए था। अब अगर ट्वेंटी वन लाख हमें मिलने चाहिए थे, ठीक है, हमें कितने नहीं मिले, तो जाहिर सी बात है चौबीस ये वाले नहीं मिले और अट्ठारह ये वाले नहीं मिले, तो फिर यहां पे क्या लिखेंगे, minus calls in arrear, calls in arrear, ठीक है, कितने रुपए हुए, तो माइनस कर दीजिए, इसका टोटल होता है फोर्टी टू थाउजेंड, तो इक्कीस लाख में से फोर्टी टू थाउजेंड माइनस कर देंगे, थ्री लाख इंटू सेवन, ठीक है, तो फोर्टी टू माइनस करेंगे तो फिफ्टी एट आएगा, तो twenty fifty eight, one two three, बस खत्म। यानी ये एक्चुअल अमाउंट है जो आप कॉल पर फेल हुए हैं। ध्यान रखिएगा एप्लीकेशन अलॉटमेंट इकट्ठे है, कॉल इस बार अलग से है, तो हम अलॉटमेंट वर्ड यूज नहीं करेंगे, हर जगह पे call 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 word use करेंगे, ठीक है। तो अब हमारे पास इनकी भी कैलकुलेशन हमने निकाल ली, हमने इनकी वेनी जी की भी कैलकुलेशन निकाल ली, और हमने ये भी निकाल लिया कि अलॉटमेंट पर जो एक्चुअल अमाउंट रिसीव होना चाहिए था वो आ रहे क्या, आ जा भाई इधर, चलो अभी इधर से ही काम चला लेते हैं। तो वो जो एक्चुअल अमाउंट रिसीव है वो है बीस लाख अंठावन हजार, क्योंकि तीन लाख इंटू सात इक्कीस और ये बयालीस है, सेवन है सिक्स है, सेवन तो ऊपर है, हाँ ये सिक्स होगा, ठीक है। आ ही नहीं रहा इधर इरेजर, ये हमारे पास सिक्स होगा, अब आ गया, ठीक है। ये हमारे पास क्या होगा सिक्स, तो यहाँ पे अट्ठारह आएगा। ये टोटलिंग मिस्टेक है, इसको थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा, ये भी मिस्टेक आएगी, इसको भी सुधारना पड़ेगा, ठीक है। तो छः कैसे आया, क्योंकि फर्स्ट कॉल पे हमारे पास छः ही था, तो हमें जो चाहिए फर्स्ट एंड फाइनल कॉल पे छः रुपये चाहिए, तो ये अट्ठारह लाख हो गए। अट्ठारह लाख में से आप सेवन फोर्टी टू माइनस करोगे तो seventeen fifty eight, one two three, ठीक है, डन है, डन डना डन डन है, ओके। अब हमारे पास कैलकुलेशन आ गई, अब हमें जाना कहाँ है, अब हमें सिर्फ एंट्री में जाना है, फिगर लिखते जाना है, आगे बढ़ते जाना है। तो चलो भैया जी फिर स्टार्ट करते हैं। तो क्या आप इस बार रेस के लिए तैयार हैं? वैसे आप कहोगे भैया एंट्री तो लिखी हुई है, हाँ वो इसलिए लिखी हुई है ताकि टाइम कम लगे आपको और ज्यादा समझा पाऊं मैं। तो share application to share allotment, bank account debit to share application and allotment, चार लाख इंटू सेवन, ये हमें एक्चुअल में रिसीव हुए थे, तो ये तो यहीं पर जाएंगे, जो कि कितने हो गए हमारे पास, अट्ठाईस लाख हो गए, ठीक है, अट्ठाईस लाख हो गए। देन उसके बाद सेकेंड एंट्री है जो सरदर्द है, तो वहां पे देख लीजिए, मैं वर्किंग नोट पे आपको दिखा देता हूं जो हमने वर्किंग नोट बनाया था। अगर आप वर्किंग नोट पे ध्यान देखेंगे तो चालीस हजार इंटू सेवन करेंगे तो ये आपके कैश में जाएगा। देन अस्सी हजार प्लस हमारे पास तीन लाख का था, तो इसमें से तो वो पूरा का पूरा ही जाएगा, तो थ्री लाख इंटू टेन करना है हमें, सेवन करना है, तो थ्री लाख इंटू सेवन यानी कि ट्वेंटी वन तो हमारा पूरा का पूरा जाना ही जाना है, ठीक है। और ये यहां से चला जाएगा, बाकी जो पैसा बचा वो एडवांस से सेट होगा, ठीक है। तो ये देखिए हमारे पास शेयर एप्लीकेशन अलॉटमेंट में टोटल भैया जी अट्ठाईस लाख रुपए आए, वन टू थ्री, ठीक है। जीरो में गलती मत कीजिएगा, है ना, मिस हो रहा है वहां पे एक एक। शेयर कैपिटल में आपके चले जाएंगे तीस इंटू सात यानी कि इक्कीस लाख, फिर आपके पास चालीस हजार इंटू सात, चालीस हजार इंटू सात कितना होता है, दो लाख अस्सी हजार, ये आपका बैंक में जाएगा, दो लाख अस्सी हजार आपका बैंक में चला जाएगा। यानी कि आपने जो एडवांस लिया है वो कितना लिया है, तो दो और ये तेईस अस्सी, तेईस अस्सी में तो ये हो जाएगा चार बीस, चार लाख बीस हजार, पच्चीस और दो सत्ताईस और एक ये अट्ठाईस आ जाएगा, ठीक है। तो चार लाख बीस हजार आपका कॉल्स इन एडवांस है, ओके। अब अगर कॉल्स इन एडवांस चार लाख है तो हमारे पास जो ये वाली कैलकुलेशन आई इसमें से भी हमें फिर चार लाख बीस हजार माइनस करने पड़ेंगे, ठीक है। ध्यान रखिएगा स्टेप वाइज चल रहे हैं ताकि आपको याद भी रहे। तो ये हमने कैलकुलेशन निकाल ली थी, लेकिन अब जो कॉल्स इन एडवांस है वो भी तो माइनस होगा, तो चार लाख बीस हजार भी इसमें से माइनस होंगे, तो ये बचेगा तेरह लाख, तेरह लाख फिफ्टी एट की जगह थर्टी एट हो जाएगा, तो तेरह लाख थर्टी एट थाउजेंड, ठीक है। ध्यान रखिएगा जो एडवांस रिसीव हो गया है वो भी माइनस होगा, तो चार लाख बीस हजार हमारा यहाँ से माइनस हो गया। वैसे भी अगर आप कैलकुलेशन करोगे तो आपको सिंपल ही दिखाई देगा कि भैया जी यहाँ पे आ जाते हैं अगर अपन, तो यहाँ पे कितना अलॉटमेंट में बना, तो अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ पर बीस है, हाँ ये क्या बोलते हैं, दो बीस है, दो बीस में दो अस्सी, तो साठ, साठ इंटू सेवन अगर देखा जाए तो सिक्सटी थाउजेंड ही तो आपको एक्स्ट्रा मिले, दो बीस दो अस्सी, साठ हजार एक्स्ट्रा मिले हैं सात रुपए के हिसाब से, चार लाख बीस हजार। तो आप ऐसे भी चाहो तो उसको क्रॉस चेक कर सकते हो, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। यहां तो कोई दिक्कत थी ही नहीं, ठीक है। अब ये चार लाख बीस हजार यहां से माइनस होंगे, उस बात को भी ध्यान रखना है हमें कि चार लाख बीस हजार यहां से माइनस होंगे, तो हमारा जो फिगर अलॉटमेंट में जो पैसा एक्चुअल रिसीव होगा वो ये वाला होगा। अब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, हमने ये एंट्री करी थी, अलॉटमेंट की एंट्री हमारे लिए पहले तो फर्स्ट एंड फाइनल कॉल की जो एंट्री होगी, मैं बार बार अलॉटमेंट बोल रहा हूँ, आपको ध्यान रखना है। फर्स्ट एंड फाइनल कॉल की जो हमारी एंट्री होगी वो छः इंटू होगी, तो अट्ठारह लाख होना चाहिए, ठीक है, तो ये अट्ठारह लाख आएगा। देन उसमें से जो जो चीज़ें हमारी माइनस हो गई हैं तो बैंक में हमारे पास जाएगा कितना, हमारे पास बैंक में पहले उससे लिखा लिए चार लाख बीस हज़ार, बैंक में जाएगा हमारे पास तेरह लाख अड़तीस हज़ार ना, तेरह लाख अड़तीस हज़ार, तो बैंक में गया हमारे पास तेरह लाख अड़तीस हज़ार। इसको चेक भी कर लेंगे कि ये सही आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। देन हमारे पास आया है calls in arrear, calls in arrear हमारे पास था फोर्टी टू है ना, तो ये हो गया forty two, one two three. तो देखना है इसका टोटल यहाँ पर कितना आना चाहिए, आप खुद से जानते हो, आपका टोटल आना चाहिए अट्ठारह लाख, तो करिए तो तेरह और चार सत्रह, बयालीस और बीस बासठ और अड़तीस, अठारह लाख, ठीक है, डन, बस खत्म। अब क्या बचा, अब बस एंट्री रह गई है Forfeiture की, तो उसको भी कर लेते हैं। तो देखिए हम यहाँ पे जाएंगे, सबसे पहली बात तो शेयर कैपिटल में जाएगा जितने से वो फेल हुए हैं, तो टोटल शेयर जो फेल हुए वो कितने हुए, चार हजार प्लस चार हजार चार सौ, तो यानी कि आठ हजार चार सौ से वो फेल हुए हैं। सारी कॉल सब कुछ हुई है तो दस रुपए के हिसाब से ही चलेंगे यहां पर तो, है ना, एट्टी फोर थाउजेंड। फिर आठ हजार चार सौ पर आपके प्रीमियम का अमाउंट है जो कि था हमारे पास, प्रीमियम का अमाउंट हमारे पास था तीन रुपये था ना, हाँ थ्री पर शेयर प्रीमियम का अमाउंट है और हमें प्रीमियम बोला गया है इसी कॉल पर है, तो तीन रुपये यहाँ पर आएंगे, तो तीन इंटू आठ हज़ार चार सौ, तो तीन इंटू आठ हज़ार चार सौ तो कैलकुलेट करना पड़ जाएगा चौबीस यानी पच्चीस दो सौ, पच्चीस दो सौ है ना, सिंपल है, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब कॉल्स इन एरियर में जाएगा, तो कॉल्स इन एरियर में हमने हमारा टोटल निकाला हुआ था और वो आ रहा था हमारे पास बयालीस हज़ार, ठीक है, तो कॉल्स इन एरियर में चला जाएगा बयालीस हज़ार, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बयालीस हज़ार अगर आप भूल गए हो तो फिर से देख लीजिए, या तो इस एंट्री से देख लीजिए बयालीस हज़ार हमारा कॉल्स इन एरियर में है, या फिर वर्किंग से देख लीजिए चौबीस प्लस अठारह हमारे पास बयालीस हज़ार ही हमने यहाँ माइनस किया था, ठीक है। चलो बूझे, आप कह रहे हो कि हाँ मुझे उम्मीद है, ठीक है। फिर ये हो गया। अब बचा जो पैसा वो फोरफीचर में है, तो कितना पैसा बचा, तो 42, तो इसका अगर आप टोटल करते तो 84 200, तो 200 तो यहाँ आ गया, पाँच और चार नौ होते हैं, नौ में से दो काटे तो सात हो गया, देन आठ और दो दस होता है, छः तो सिक्सटी सेवन टू हंड्रेड हो गया। ये हमारा शेयर फोरफीचर हो गया। फिर बारी अब इसकी आती है, तो जाहिर सी बात अब यहाँ पर जाएंगे। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए क्या किया गया है, आठ हज़ार चार सौ को पूरे को ही, पूरे को ही रीइश्यू किया गया है। कैसे पता भैया, क्योंकि क्वेश्चन पढ़ लो ना भाई, यहां लिखा हुआ है fully paid, the forfeited shares were reissued. Forfeited shares यानी जितने फोरफिट हुए तो फोरफिट दोनों ही हुए हैं, तो दोनों का ही टोटल आएगा। अब अगर दोनों का टोटल हम देखें तो फोरफिट हो गए हमारे पास, तो हमारे पास जो टोटल यहां आना चाहिए था वो एट्टी फोर थाउजेंड आना चाहिए था, ठीक है, लेकिन हमारे पास आए कितने, तो हमारे पास तीन रुपए माइनस कर दीजिए तो सेवन से आएंगे, तो सेवन तो डबल जीरो, ठीक है, डबल जीरो, उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो ये जीरो हो गया। अब उसके बाद क्या करना है, अब उसके बाद क्या बचा है, तो डबल जीरो आ गया, फोर फोर सेवन जा ट्वेंटी एट का एट कैरी टू, एट फोर सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, तो ये हो गया फिफ्टी एट, फिफ्टी एट एट हंड्रेड। फिर तीन रुपये से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन तो डबल जीरो टू कैरी वन, ठीक है, तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव। अगर आप देखेंगे तो सेवन एट्टी फोर थाउजेंड आ गया बस। अब क्योंकि ये पूरा का पूरा ही हुआ है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, इस पच्चीस दो सौ को इस सिक्सटी सेवन टू हंड्रेड में से माइनस कर देंगे। क्यों? क्योंकि फुल्ली रीइश्यूड हुए तो कोई कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है, फॉर्मूले की जरूरत नहीं है, ये यहां से यहां डायरेक्ट माइनस हो जाएगा और ये डायरेक्ट फोर्टी टू थाउजेंड आएगा। तो share forfeiture to capital reserve, ठीक है, तो ये आ जाएगा हमारे पास फोर्टी टू थाउजेंड, खत्म। तो हमने एक बड़ा क्वेश्चन भी कर लिया, एक छोटा क्वेश्चन भी कर लिया जिसमें तीन पार्ट से वैसे वाले जितने क्वेश्चन आप कर सको कर लीजिएगा, क्योंकि वो आने के बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। फिर हमने कुछ इजी क्वेश्चंस कर लिए, शेयर फोरफीचर की एंट्री समझ ली, री इशू को समझ लिया, कॉन्सेप्ट हमने ले लिए, प्रैक्टिस हमने कर ली। पर एक क्वेश्चन और करते हैं जो थोड़ा सा टफ होगा, फिर इस शहर को टाटा बाय बाय करते हैं। तो प्लीज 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 कंसंट्रेशन के साथ करेंगे, ठीक है।
ठीक है, और यहां पर आप चाहें तो रेस लगा सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो X limited issue 2000 shares of rupees 10 each, यानी कि एक्स लिमिटेड ने 2000 shares बेचे 10 ईच के। हमने कहा okay, at a premium of 2 per share, premium का अमाउंट दे दिया है, परसेंटेज नहीं दिया, हमने कहा okay. Payable of rupees 2 on application, 2 रुपए एप्लीकेशन पर है, 5 रुपए अलॉटमेंट पे है इंक्लूडिंग प्रीमियम, इसका मतलब 3 प्लस 2 हो रहा है, rupees 3 on first call and rupees 2 on second call. तो गिनेंगे तो 2 और 5 7 और 3 10 और 2 12, 3 प्लस 2 12 ही होंगे क्योंकि 2 रुपए का प्रीमियम है, तो 2 रुपए यहां पर है, इसलिए 12 की टोटलिंग हो गई। हमने कहा okay. Applications were received for 3000, 3000 के लिए एप्लीकेशन आई, हमने कहा okay. And pro rata allotment was made among applicants 2400 shares. ध्यान से देखिएगा, इस बार उन्होंने बता दिया है प्रोराटा किस पर हो रहा है। पिछले क्वेश्चन में प्रोराटा हमने कैलकुलेट किया था। देखिए मैं जब सॉल्व कराऊं तो आपको इजी लगेगी चीजें, पर उस चीज को समझिएगा कि भैया 80 80 40 0 थर्ड स्टेप हमने निकाली थी। अब की बार उन्होंने प्रोराटा का बता दिया है, 3000 हुए हैं, बाकी 600 कहां है बताइए बताइए, मैं तो बताने ही वाला हूं, आप जरा सोच के बताइए। Now money overpaid was adjusted on the sum due on allotment, allotment पे एडजस्ट होगा, हमने कहा okay. R who was allotted 40 shares failed to pay allotment money and first call on his shares were forfeited. Are है जो 40 शेयर से फेल हो गया, उनके shares को फॉरफिट कर दिया गया है और वो अलॉटमेंट और फर्स्ट कॉल दोनों से फेल हुए, हमने कहा ओके। एम होल्डिंग 60 shares, एक एम है जो 60 शेयर होल्ड करते हैं, वो फेल हो गए दो कॉल से, टू कॉल्स पर वो फेल हो गए, हमने कहा okay. His shares were forfeited after second call, यानी इनका जो फॉरफिट हुआ है वो आफ्टर सेकंड कॉल हुआ है। Of the forfeited shares 80 shares were reissued to K, K G को वापस भेजा गया, फुली पेड अप 8 पर शेयर, यानी कि 10 का था 8 मिला, यानी यहां भी share forfeiture. To the whole of R shares were included. अब देखिए पॉइंट क्या है, एक वर्ड ही पूरा गेम बिगाड़ता है। ये जो 80 शेयर हैं इसमें आर के पूरे शेयर हैं, आर कहां पर हैं, ये रहे, यानी कि ये 80 में 40 तो उनके हैं, प्लस जिन्होंने 60 फेल हुए हैं, जो 60 फेल हुए हैं उनको 40 हैं, यानी कि अगर आप फॉर्मूला लगाने की बारी आएगी तो इन पर लगेगा फॉर्मूला भैया जी, समझ गए, समझे कि नहीं? जो फॉर्मूला लगाने की बारी आती है वो इस पर आएगा कि 60 से फेल हुए तो 64 फिट हुए हैं और 40 ही री इशू हुए हैं, ये बात याद रखनी पड़ेगी। हमने कहा ओके ओके ओके, सारी बात समझ में आ गई। तो ध्यान दीजिए आर जी का जो शेयर है वो अलॉटमेंट ऑफ फर्स्ट कॉल के बाद ही फोरफिट हो गया है, ध्यान रखिएगा। देन जो हमारे पास सेकंड है, हमारे पास जो सेकंड है एम, वो दोनों कॉल से फेल हुए हैं, ये पॉइंट है। तो देखिए स्टेज, Application, allotment, first call, R fail, forfeiture की एंट्रियां करके हटाओ, फिर एम मतलब सेकंड कॉल, फिर एम फेल, उनकी फोरफीचर करके एंट्री हटाओ, फिर लास्ट में शेयर फोरफीचर जो जाएगा कैपिटल रिजर्व में। स्टेप्स याद रखिएगा, क्योंकि मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूं तो वो इजी लग रहा है, पर अलर्ट माइंड यही जरूरत होती है कि जब आप क्वेश्चन करें तो उन जगहों पर गोला जरूर लगाएं या दिमाग में लिख लें या रफ कॉपी में साइड में लिख लें जहां पर आप अटक रहे हैं, क्योंकि वो बहुत जरूरी है। ठीक है, तो क्वेश्चन हमने पढ़ लिया, हमें क्या करना है, जर्नल एंट्रीज बनानी है। और जाहिर सी बात है फोरफीचर अकाउंट, तो हम फोरफीचर अकाउंट तो नहीं बना रहे, फोरफीचर अकाउंट वैसे भी सिंपल होता है, बट हम जर्नल एंट्रीज कर रहे हैं। तो चलिए फिर देखते हैं जर्नल एंट्री को। तो देखिए, तो इसका वर्किंग नोट बनाते हैं। वर्किंग नोट में क्या आएगा, तो सबसे पहले तो हमको क्या करना है, हमको प्रोराटा को समझना है, है ना। तो प्रोराटा को समझिए। प्रोराटा को जब हम समझेंगे तो हमें क्या दिख रहा है कि 3000 शेयर भैया जी अप्लाई किए गए थे, ठीक है, उसमें से भैया आप 2000 ही अलॉट कर सकते थे। क्वेश्चन ने इस बार हमें क्लियरली कह दिया, क्या क्लियरली कह दिया कि भैया जी जो ये 3000 है इसमें से जिन्होंने 2400 किया उन्हीं का प्रोराटा बनाया गया है, यानी उन्हीं को 2000 दिए गए हैं, तो बाकी बचे 600 क्या होगा, पूछा था ना मैंने आपसे, बता दो बता दो, जीरो, यानी कि रिफंड होगा, तो आप इसको बैंक में भेज सकते हैं। चलो भैया ये वाला काम तो हमारा हो गया, ठीक है। अब देखिए प्रोराटा तो दोनों का ही हुआ है, 40 और 60 का भी, लेकिन जो 60 पर है वो कॉल पर फेल हुआ है, अलॉटमेंट पे फेल नहीं हुआ, तो उसकी तो कोई झंझट ही नहीं है। पर जो 40 वाले भैया जी हैं वो फेल हुए हैं अलॉटमेंट पर भी, तो यानी कि उनकी बनेगी वर्किंग नोट। तो आज ये फर्स्ट था, इनको सेकंड नंबर दे देते हैं, आज अप्लाइड फॉर, इनका निकालना पड़ेगा कि इन्होंने कितने के लिए अप्लाइड किया था, ठीक है, अप्लाइड फॉर। अब हम देखेंगे तो इनको 40 शेयर अलॉट हुए हैं, 40 पर प्रोराटा कितने का बन रहा है, 24 और 2000, यानी 2400 और 2000, तो 2400 ऊपर नीचे 2000, तभी तो हमें पता चलेगा इन्होंने अप्लाइड कितने के लिए किया था, क्योंकि ये 40 अलॉटेड है। अगर ये अप्लाइड होता तो 2000 ऊपर 2400 नीचे, तब हमें अप्लाइड की, अगर ये अप्लाइड होता तो हमें चौबीस सौ, दो हजार ऊपर 2400 नीचे, तो अलॉटेड मिलता। ये अलॉटेड है इसलिए 2400 ऊपर 2000 नीचे, तो हमें अप्लाइड मिलेगा। मैंने कहा ओके, अच्छा ये तो सिंपल ही हो गया है, 2 एक जीरो एक आटा दो जीरो एक आटे, तो ये हो गया 48, ठीक है। तो अगर इन्होंने 48 शेयर के लिए अप्लाइड किया था तो देयरफॉर आज एक्सिस पेमेंट, एक्सिस पेमेंट कितनी है, तो भैया जी इन्होंने ना 48 के लिए अप्लाई किया था, 40 तो आपने इन्हें अलॉट किया था, तो 48 माइनस 40 अगर आप करते हो तो यानी कि 8 पर शेयर इन्होंने दिया है। अब एप्लीकेशन पे 2 रुपए मांगे गए थे तो इंटू 2 कर दो, तो यानी कि 16 रुपए इन्होंने आपको अर्ली दिया है। मैंने कहा ओके, तो एक्चुअल पेमेंट नॉट रिसीव्ड कितना हुआ, देयरफॉर एक्चुअल पेमेंट।
Actual payment not received, not received on allotment कैसे निकलेगा? तो सबसे पहले तो आपको देखना पड़ेगा भाई अलॉटमेंट पे चाहिए कितना था। तो जाहिर सी बात है हमको अलॉटमेंट पे 2000 इंटू पाँच, ठीक है, तो 2000 इंटू पाँच करेंगे तो हमको चाहिए था amount due on allotment, due on allotment, ठीक है, तो 2000 इंटू पाँच यानी कि 10,000 चाहिए था। इसमें से कुछ हमें एडवांस रिसीव हुआ है, तो देखिए प्रोराटा डायरेक्ट बना हुआ है, 2400 वालों को 2000 दिया है यानी 400 पे बना हुआ है, 400 इंटू टू करेंगे हम, इंटू 400 इंटू टू, ठीक है, तो माइनस करेंगे हम, माइनस कितने पर, प्रोराटा के लिए हम क्या करते हैं, प्रोराटा ही लिख देते हैं, प्रोराटा, या already amount received on application stage, आप ये भी लिख सकते हो, ठीक है। प्रोराटा पे जो अमाउंट रिसीव हुआ आपको तो वो कितना था, तो 400 है ना, तो 400 ही एक्स्ट्रा मिले हैं, तो 400 इंटू टू तो 800, वो इसमें से माइनस जाएंगे, माइनस जिसके लिए आरजी फेल हुए हैं, तो इसकी भी कैलकुलेशन कर लेते हैं। आज एक्चुअल अमाउंट नॉट रिसीव्ड, ठीक है, तो आरजी को देने कितने चाहिए थे, तो भैया जी कायदे से इनको 40 शेयर थे, 5 रुपए के हिसाब से इनको हमें देने चाहिए थे 200 रुपये, ठीक है, पर ये 200 से ऐसे फेल तो हुए, लेकिन 16 रुपए ये पहले ही दे चुके हैं, तो भैया इसको माइनस करो ऑलरेडी रिसीव्ड में से। मैंने कहा अच्छा जी बड़े तेज हो, वेरी गुड, अगर सब कुछ याद है तो, अगर ये याद है तो ये चैप्टर आपके लिए तो ईजी हो गया, हलवा हो गया, ठीक है। तो 184, तो अब इसमें से 184 और माइनस करेंगे, ठीक है, फेल ऑन अलॉटमेंट, ठीक है, कितने रुपए हैं, 184 है। अब इसका करते हैं तो 10,000 में से 16 जोड़ते हैं 2000, तो 9000, ठीक है, ये 1000 होगा तो 9000 और 16 और हो जाएगा तो 9016 आएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो 9016 एक्चुअली में हम अलॉटमेंट पर फेल हो गए हैं, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे, तो चलिए फिर अब स्टार्ट करते हैं। तो वर्किंग हमने बना ली है, और जो हमारे एमजी है इनकी क्यों नहीं हुई है, क्योंकि ये जो फेल हुए वो टू कॉल्स पे हुए, अलॉटमेंट पे हुए नहीं, तो उनका एडजस्टमेंट का कोई झंझट है नहीं है, ये टू कॉल्स पर फेल हुए हैं, याद रखिएगा। तो अलॉटमेंट पे इनके पैसे मिले हैं और कॉल्स पे फेल हुए हैं तो वो तो हम डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके ही आंसर ले आएंगे, तो उनकी वर्किंग बनाने की एज सच कोई जरूरत है नहीं, ठीक है। चलिए देखा क्वेश्चन बड़ा होता है, स्टेप में तोड़ेंगे तो छोटा छोटा इजी इजी लगने लगेगा। अब देखो इसमें दो की वर्किंग करने की जरूरत नहीं है, कितनी अच्छी बात है। चलिए तो फिर अब हम स्टार्ट कर रहे हैं एंट्री के लिए, ठीक है। चलो भैया जी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एंट्री डालेंगे बैंक टू शेयर एप्लीकेशन, 3000 पर मिला है तो 3000 इंटू तीन हजार इंटू हमारे पास जो प्राइस है वो है दो रुपए, ठीक है, तीन हजार रुपये चौबीस सौ, हाँ छः सौ, ध्यान रखिएगा तीन हजार से होगा सवाल, तो ये हो जाएगा हमारे पास छः हजार रुपये, ठीक है, तीन हजार से होगा सवाल, चौबीस सौ से मत कर देना, तो ये छः है, तो ये हो जाएगा सिक्स थाउजेंड। देखो बार बार किया, इससे अच्छा इरेजर ही यूज कर लो। थोड़ा सा सोचता है आदमी कि अरे यार ऐसे ही लिख दूं, ओवर राइटिंग में गड़बड़ी कर देते हैं, है कि नहीं। तो छह हज़ार आ गया हमारे पास। अब इसके आगे बढ़ेंगे हम, तो छह हज़ार के बाद हमें क्या करना है, application to share capital to share allotment to bank, जो जो चीज़ें हुई हैं उसको हमें एडजस्ट करना है। तो सबसे पहले भैया एप्लीकेशन पे तो छह हज़ार हमको चाहिए थे, दो इंटू दो यानी कि चार हज़ार, ठीक है, और हमारे पास 600 shares पे फेल हुए थे, आ, मतलब वापस कर दिए गए हैं बैंक, तो 600 इंटू दो यानी कि 1200 तो हमने वापस कर दिए हैं, ठीक है। देन उसके बाद बारी आती है हमारे पास शेयर अलॉटमेंट की, तो शेयर अलॉटमेंट में हमारे पास कितने रह गए, 400 इंटू दो आठ सौ, तो ये लीजिए 800। कैलकुलेशन के हिसाब से बिल्कुल सेट बैठ रहा है, देख लीजिए रिफंड में क्यों आया है, ध्यान से देख लीजिए, 600 जो है ये रिफंड अमाउंट है, ठीक है, तो 600 इंटू दो तो 1200 हमने रिफंड किया होगा, एप्लीकेशन पे दो रुपए मिले हैं और इनका प्रोराटा हुआ है यानी कि 400 ही तो एक्स्ट्रा है, तो इस 400 पे ही तो अलॉटमेंट से एडजस्ट हुए होंगे, तो 400 इंटू दो, ठीक है। मैं बार बार इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको ध्यान रहे, आखिरी क्वेश्चन है, अब हमेशा याद रखना है। Now share allotment to share capital to securities premium, जो हमारा पैसा था, हमारे पास पांच रुपए आ रहे थे और 2000 से सवाल चलेगा तो 2000 इंटू पांच ये आ गया दस हजार, लेकिन हमारे पास कैपिटल के छह हजार रुपए हैं और चार हजार रुपये हमारे प्रीमियम के हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अब बैंक की एंट्री में है तो बैंक की एंट्री तो हमें पता है, हमने निकाल लिया 9016 है, तो 9016। अगर आप यहाँ कॉल्स इन एरियर लिखते तो वो अमाउंट भी आ जाता, हालांकि इतनी जरूरत नहीं पड़ती है, तो 9016 आ गया। अब ध्यान दीजिएगा, अब आएगी फर्स्ट कॉल, वो बंदा फर्स्ट कॉल पर भी फेल है 40 शेयर से, तो याद रखिएगा 40 इंटू फर्स्ट कॉल का जो प्राइस है दो रुपए ही है ना, थ्री ऑन फर्स्ट कॉल, तो तीन रुपए है, ये ध्यान रखिएगा, बार बार देखना भी सही रहता है। तो तीन रुपए ऑन फर्स्ट कॉल है, तो थ्री इंटू फोर्टी यानी वन ट्वेंटी रुपीज नहीं मिले हैं, ये ध्यान रखने वाली बात है। तो बस फिर कुछ नहीं करना है, पहले तो फर्स्ट कॉल की जो नॉर्मल एंट्री होती है दो हज़ार इंटू तीन यानी कि छः हज़ार, यानी कि छः हज़ार, ठीक है। मगर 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 अब आपको यहाँ पे एक चीज ध्यान देनी पड़ेगी कि कॉल ड्यू में तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब आप यहाँ जाओगे तो यहाँ पर जो बंदा है साठ से, ये भी तो फेल हुआ है, तो बैंक में तो इसका असर पड़ेगा। तो साठ और चालीस, साठ और चालीस यानी सौ शेयर तीन सौ रुपए हमें नहीं दे रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर उन्नीस सौ से होगा, देखो यहां लिखा हुआ भी है उन्नीस सौ, bank account debit to share first call, तो उन्नीस सौ रुपए से हम करेंगे आ, तो फाइव सेवन जीरो आएगा, फाइव सेवन डबल जीरो, डन है, कोई दिक्कत नहीं है ना, सिंपल चल रहा है ना। अब उसके बाद वाली चीज ध्यान रखनी है, क्योंकि अब उन्होंने कहा था, देखिए क्या कहा था उन्होंने, उन्होंने कहा था कि जैसे ही फेल हुए pay allotment and first call and his shares were forfeited, इनके shares को फोरफिट कर दिया गया है। तो भैया जी अब आप सवाल आएगा, भैया तो ये फर्स्ट कॉल क्यों किया, उससे पहले क्यों नहीं फोरफिट किया? क्योंकि भैया जी फर्स्ट कॉल होने के बाद हुआ है। अच्छा भैया तो एम का क्यों लिया? मन्ना ऐसे ऐसे डाइवर्ट करता है। एम में बोला हुआ M holding 60 shares fail to pay two calls. अगर कहा है कि fail to pay two calls, तो भैया पहले तो फर्स्ट कॉल ही होगी ना, फर्स्ट कॉल तो इस केस में भी हो रही है, तो एम के केस में भी होगी ही होगी। एम फेल हुआ है, ठीक है, तो उसके शेयर बाद में फॉरफिट हुआ है, पर फर्स्ट कॉल में उसका भी इंपैक्ट है, यह चीज आपको ध्यान रखनी है। तो अब क्या होगा, फोरफीचर की एंट्री पर कितने रुपए से, इसको छोड़ दो भैया, कहां गया हमारे पास सेकंड कॉल 2 रुपए, क्योंकि ये अभी तक हुई ही नहीं है तो इसको छोड़ना है। यही इस क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन बहुत ट्रिकी है, मैं समझा रहा हूं तो शायद हो सकता है आपको इजी लग रहा है, <laughs> लग रहा है वैसे इजी लग ही रहा होगा यार, है ना। तो अदरवाइज छोटी छोटी चीजों पे ध्यान देना, जहां जहां मैंने पॉज लिए हैं प्लीज कॉपी में नोट डाल लेना, ताकि जब भी आप एकदम से क्वेश्चन करो तो वो नोट देख लो और फिर उसको पढ़ाओ। और नोट जितनी बार पढ़ोगे ना उतनी बार आपको वो चीज याद रहेगी, हाँ ये भी देखना, हाँ ये भी देखना, हाँ ये भी देखना है, ठीक है ना। चलो तो, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अब फोरफिट की एंट्री स्टार्ट करेंगे हम, तो कैपिटल हमारे पास जो आएगा वो 8 रुपए से जाएगा, ठीक है। कितने shares थे, तो भैया पहली बार 40 थे, तो 40 इंटू आठ तीन सौ बीस, फिर 40 इंटू हमारे पास सिक्योरिटीज प्रीमियम है, तो 40 इंटू सिक्योरिटीज प्रीमियम के 2 रुपए थे, है ना, 3 उसके थे और 2 इसके थे, 5 ऑन अलॉटमेंट इंक्लूडिंग प्रीमियम 2 रुपए का है, तो 40 इंटू 2 यानी कि हमारे पास 80 रुपए चले गए, ठीक है, समझ गए। फिर उसके बाद आता है आपके पास अलॉटमेंट का पैसा। अलॉटमेंट में हम 184 से फेल हुए हैं, है ना, आरजी 184 से फेल हुए हैं। देन आता है फर्स्ट कॉल का पैसा। फर्स्ट कॉल में, फर्स्ट कॉल में 2 लोग फेल हुए थे, है ना, लेकिन हमने सिर्फ इनके शेयर को फोरफिट किया है, इसीलिए तो सवाल 40 से चल रहा है, इसीलिए तो सवाल 40 से चल रहा है, क्योंकि हमने सिर्फ इनके शेयर को फोरफिट किया है। याद रखिएगा ये छोटा छोटा सा गड़बड़ होने का चांस होता है, ठीक है। तो हमें ध्यान रखना है फर्स्ट कॉल पे कितना आएगा इनका, 40 इंटू तीन, ठीक है, छोटी छोटी मगर मोटी बातें। नाउ फिर हमें क्या करना है भैया जी, बाकी जो पैसा बचा होगा वो हमें रिसीव हो गया होगा, तो आप इसमें रिसीव कर लेंगे। तो रिसीव हमारे पास आ जाएगा 400 है, तो 16 रुपये तो ये हो गया, ठीक है, सोलह रुपये आएगा, चार सौ जीरो फोर है, हाँ एक सौ बीस हो गया तो कितना हो गया, टू तीन सौ चार, तीन सौ चार में ये नाइन्टी सिक्स होगा, ठीक है, तीन सौ चार हुआ तो ये नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, चार सौ है, चार सौ में से क्या तो नाइन्टी सिक्स ही आ रहा है। ओके, वन एटी फोर कैसे आया, हमने निकाल रखा है, वर्किंग नोट यहाँ पर बना भी रखा है कि दो सौ में फेल हुए, वन एटी फोर आ रहा है अमाउंट, ठीक है। देन उसके बाद हमारे पास 96 बच रहा है, क्योंकि 120 का हमारा कॉल्स के ऊपर लॉस है, तो 120 का वो लॉस किया तो बचा सिर्फ 96। ये हमारा शेयर फॉरफीचर है, लेकिन अभी नहीं पता कैपिटल रिजर्व में कितना जाएगा। फिर से क्वेश्चन पे और जाते हैं, तो क्वेश्चन की ओर जाएंगे तो हमें पता है कि ये भैया जी बाद में जाके रीच हुआ है, तो अब सेकंड कॉल होगी, फिर एम का फॉरफीचर होगा, फिर आएगी एंट्री। तो अभी यहीं पर रुक जाना है थोड़ा सा, हाँ सांस लो सांस लो सांस लो <laughs> ऐसे कहना है। अब आगे चलेंगे हम, तो अब आता है share final call, final Share second and final call, ठीक है, share second and final call, okay. Now final call में क्या बात हुई, तो अब हमें पता है दो रुपए मिलने चाहिए थे, तो ड्यू की एंट्री में पूरे होने चाहिए क्या? यहां भी एक पॉइंट है, एस्ट्रिक्ट मारो इसको, पता नहीं आपने ध्यान दिया कि नहीं। अब 40 शेयर आप फोरफिट कर चुके हो, यानी 40 शेयर आप बुक से हटा चुके हो, तो सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ 1960 इंटू टू ही होगा। भैया ऐसा क्यों? क्योंकि 40 shares आप फोरफिट कर चुके हो। फोरफिट का मतलब होता है कि शेयर होल्डर्स का नाम अपने रजिस्टर से हटा देना। हटा देने का मतलब है कि वो गए गए गए, तभी तो आपने ये वाली एंट्री की है भैया जी। तो ये भी एक पॉइंट है। ऐसे ही क्वेश्चंस में ट्रिकीपन आता है। तो ये क्वेश्चन देखने में पढ़ने में इजी लग रहा होगा, पर बहुत छोटी छोटी बारीकियां इसके अंदर हैं, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, 3920, 3920। तो ड्यू की एंट्री में ही पहली बार, पहली बार ड्यू की एंट्री में फुल अमाउंट नहीं जा रहा है। भैया इसको किसी और कलर से भी कर दो, मैंने कहा ओके लो, एक दो तीन तीन, इसको गोला मारो, इसको गोला मारो, ताकि आप लोगों को याद रहे, ठीक है। अब आती है बैंक की एंट्री। कहाँ गया हमारे पास, रेड कलर लेना है। अब जब हम बैंक की एंट्री पे जाएंगे तो फिर हमें वही एंट्री करनी है। सेकंड कॉल पे सिर्फ एक आदमी फेल हुआ है, वो भी 60 शेयर से, तो ये 1900 पे मिला है हमें, ठीक है। तो 1900 इंटू दो कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। Thirty eight double zero, thirty eight double zero, ठीक है। 1800 इसमें से, मतलब हमारे पास जो बचा हुआ पैसा होगा 60 का 60 इंटू दो करेंगे तो 60 इंटू दो कितना होता है, 120। तो अगर आप देखो तो इसमें से 120 ही तो माइनस हो रहा है, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ जाते हैं। तो ये share capital account, share capital account to share first call, क्योंकि अब हम इसको क्या करेंगे, फोरफिट करेंगे ना, तो यहां पर आएगा जो इंटू होगा वो 60 से, प्रीमियम का कोई चक्कर नहीं है, 60 इंटू कितने, क्योंकि अब पूरा इशू हो चुका है, 60 पर पूरा हो चुका है, पूरे के पूरे 10 रुपए हो चुके हैं। भैया 10 क्यों, प्रीमियम क्यों नहीं ले रहे? क्योंकि प्रीमियम से फेल नहीं हुआ है, तो ना यहां लेंगे ना यहां लेंगे। तो यहां पर भी अब क्योंकि अलॉटमेंट है नहीं, अगर अलॉटमेंट होता तो यहां पर भी सिर्फ और सिर्फ 3 रुपए ही लिए जाते। अब वो जो अलॉटमेंट है वो इसके अंदर दिखेगा, ठीक है। तो फर्स्ट कॉल पे हमारे भाई साहब कितने से फेल हुए हैं, तो ये हुए थे 3 रुपए से, तो 180 रुपए में फर्स्ट कॉल से फेल हुए हैं। ये 600 रुपए आपके यहाँ पे डेबिट चला जाएगा। छोटी छोटी मगर मोटी बातों पे प्लीज ध्यान रखिएगा, मैंने हर जगह टिक मारा है, एस्ट्रिक मारा है, बार बार स्ट्रेस दिया है। नाउ फाइनल कॉल पे जो हमारे पास वो हुए हैं वो 120 से हुए हैं, ठीक है। 60 इंटू टू, 60 इंटू थ्री हमारा फर्स्ट कॉल था। देन जो पैसा बचा वो इसमें चला जाएगा, तो 300, तो 300 यहां आ जाएगा।
ठीक है। अगर भी आप देखेंगे तो 60 है, तीन रुपए अलॉटमेंट पे पे किए, दो रुपए एप्लीकेशन पे किए, तीन प्लस दो पांच, पांच इंटू छह सौ, मतलब क्या बोलते हैं, पांच इंटू अपन शेयर पे करेंगे, पांच इंटू सिक्सटी, पांच इंटू सिक्सटी करेंगे तो तीन सौ ही आएगा, ठीक है, डन है। अब उसके बाद इसकी फोरफीचर की एंट्री होगी जो कि री इशू के वक्त की वाली है। तो री इशू के वक्त वाले में अब ध्यान देना है कि भैया अस्सी शेयर हुए थे तो, तो कोई दिक्कत नहीं, यहां पे तो कोई दिक्कत नहीं, आठ सौ हो जाएगा। हमको मिले कितने थे, सेवन, सेवन मिले थे ना। देखिए यहां पर एटी shares ऑफ एट मिले हैं, एट पर शेयर मिला है, तो एट पर शेयर मिला है यानी कि यहां पे सिक्स फोर्टी तो यहां चला जाएगा, है ना। देख लीजिए मैं यहां लिख दे रहा हूं ताकि आपको ध्यान ही रहे। Eighty into ten, eighty into eight, eighty into two, ठीक है, तो यहां पर आ जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारे पास सिक्स फोर्टी और ये हो जाएगा वन सिक्सटी और ये आ गया एट हंड्रेड, ठीक है। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहां आएगी, लास्ट एंट्री में दिक्कत आएगी, क्योंकि अब फोरफीचर में कितना भेजा जाए। तो देखिए अगर आप ध्यान देंगे तो भैया शेयर फोरफीचर जो अस्सी शेयर है तो फेल तो इतने से ही हुआ है, फेल तो वो इतने से ही हुआ है, एक सौ साठ से हुआ है, ठीक है। तीन सौ पे हमको इतना मिला है और उस पे हमको इतना मिला है। अब जो ध्यान देना है वो कहां ध्यान देना है कि आपका ये तीन सौ जो ये चालीस वाला जो फोरफीचर अमाउंट है ये नाइंटी सिक्स है, ये तो एज इट इज रहेगा क्योंकि यहां तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि चालीस का चालीस रीइश्यू हो गया है। अब जो रीइश्यू का हमारा जो झंझट है कि इस तीन सौ में, इस तीन सौ में सिक्सटी है पर इंक्लूडेड एट्टी में सिर्फ फोर्टी है, तो इसका फोर्टी के ऊपर कितना आएगा ये निकालना पड़ेगा। अलग कलर लिख दूं, वहां दिख नहीं रहा, तो इसका फोर्टी के ऊपर कितना आएगा वो आपको निकालना पड़ेगा। तो तीन सौ का फोर्टी के ऊपर कितना आएगा वो निकालिए। तो देखिए वर्किंग नोट कर लेते हैं पहले अपन। वर्किंग नोट, वर्किंग नोट में क्या करना है हमें कि उसके ऊपर कितना आएगा। तो देखिए तीन सौ डिवाइडेड बाय सिक्सटी के ऊपर है, इसको हमने इसमें फोर्टी इंक्लूड किया है। ध्यान रखिएगा एट्टी जो है उसमें आर के फोर्टी पूरे इंक्लूडेड है, तो वो तो गया भैया जी, उसका जो नाइंटी सिक्स है वो पूरा का पूरा कैपिटल रिजर्व में जाएगा। पर जो अगला है सिक्सटी वाला उसके सिर्फ फोर्टी इंक्लूडेड है, तो हमने जो सिक्सटी के ऊपर कैलकुलेशन निकाली है उसका फोर्टी में कैलकुलेशन निकालना पड़ेगा। तो भैया जी ये लीजिए, यहां से ही कटा, यहां से ही कटा, तो ये तो हो जाएगा फाइव, एक जीरो यहां से कट गया तो फिफ्टी, फिफ्टी फोर यानी कि दो सौ, तो यानी इसके हमारे दो सौ आने चाहिए, ठीक है। तो इसके दो सौ प्लस पहले वाले के नाइंटी सिक्स, तो प्लस नाइंटी सिक्स, तो ये हो गया टू नाइंटी सिक्स। फिर माइनस जो अब आपको एक सौ साठ नहीं मिले फोरफीचर वाले, तो आ जाएगा आपका 136। This will be the answer. फिर से मैं इसको समझा रहा हूं, देखिए हमें क्वेश्चन ने कहा था 80, हमने कहा कि भैया 80 जो shares हैं उसमें the whole share of R, R के पूरे शेयर इंक्लूडेड हैं, तो 40 के 40 ही फोरफिट हुए, उनका अमाउंट जो भी आ रहा था वो आएगा और पूरा का पूरा रिजर्व में चला जाना चाहिए, कैपिटल रिजर्व में शेयर फोरफीचर वाला अमाउंट माइनस करके। तो जो ये 96 है इसमें तो कोई कैलकुलेशन नहीं होनी क्योंकि ये तो पूरा का पूरा इंक्लूडेड है, ठीक है। देन जब हम इस पर जाएंगे तो इसमें जो ये 300 है ये तो 60 शेयर के बेसिस पर है, ये किसके शेयर के बेसिस पर है, 60 शेयर के बेसिस पर है। अब हमने रीइश्यू सिर्फ 40 ही की है, तो इस 300 का 40 पर कितना आंसर आएगा वो हमें निकालना पड़ेगा। तो ये देखिए हमने इस फॉर्मूले के थ्रू वही निकाला है कि 40 के ऊपर ये 200 रुपए का बनता है, ठीक है। देन 96 पहले से रखा है, तो टोटल जो हमारा शेयर फोरफीचर रिजर्व में, शेयर फोरफीचर से कैपिटल रिजर्व में जाना चाहिए वो इन दोनों का टोटल जाना चाहिए, यानी कि ये जाना चाहिए। पर ठहरो जरा, इतनी जल्दी क्या है? तो आप देखेंगे कि भैया जी जो हमने लास्ट में फोरफीचर की एंट्री की है इसमें ये 2 रुपए हमको नहीं भी मिले हैं, तो ये भी माइनस होते हैं, तो इसीलिए हमने 160 माइनस किया। तो ये है हमारा अमाउंट जो कि कैपिटल रिजर्व में जाएगा, ठीक है। तो यहां पर हमारे पास जब कैपिटल वर्किंग नोट के ऊपर ही तो है, तो जब कैपिटल रिजर्व की एंट्री आएगी तो ये 136 और यहां पर 136 आएगा। ये क्वेश्चन काफी ट्रिकी है, मैं फिर से इसको आपको समझा देता हूं, सॉल्यूशन आप देख लेंगे तो बनने लगेगा। क्वेश्चन हमसे ये कह रहा था कि एक्स लिमिटेड है, 2000 शेयर है, 10 ईच के है, प्रीमियम 2 रुपए। हमने कहा ओके 10 प्लस 2 यानी 12, हमने कहा ठीक है। 2 रुपए एप्लीकेशन पे, 5 रुपए यहाँ पे, 7, 3 रुपए फर्स्ट कॉल पे, 2 रुपए यहां पर। हमने कहा ओके 12 मिल गए, सही है, चलो आगे बढ़ो। फिर उसने क्वेश्चन ने हमें यह नहीं बताया कि किसमें कितना क्या, उन्होंने बोला कि प्रोराटा जो बनाया गया है वो 2400 shares पे बनाया गया है। अपनी अकल लगाई है, प्रोराटा अगर 2400 पे बनाया बाकी का नहीं बोला तो यानी कि रिफंड किया गया होगा, तो 600 हमने रिफंड किए, यहां पे निकालना पड़ा। ये पहली ट्रिक थी। हमने कहा ओके आगे बढ़ते हैं। फिर R who was allotted 40 shares, उनको 40 शेयर अलॉट किए गए, वो फेल हो गए अलॉटमेंट पर भी और फर्स्ट कॉल पर भी। हमने कहा ओके कोई बात नहीं, बट उसने बोल दिया उसी के बाद उनके शेयर को फोरफिट कर दिया गया है, यानी कि फोरफीचर की एंट्री सेकंड कॉल से पहले होगी। देन एम एक है जिन्होंने 60 shares पर फेल हुए पर वो 2 कॉल्स पर फेल हुए, अलॉटमेंट पे फेल नहीं हुए, तो यानी कि इनका प्रोराटा में कोई चक्कर नहीं बनेगा। हमने कहा ओके। फिर उन्होंने बोला कि उनको भी फोरफिट कर दिया आफ्टर सेकंड कॉल, यानी कि फिर सेकंड कॉल होगी, फिर इनके फोरफीचर की एंट्री होगी, ठीक है। नाउ फिर जब हमने रीइश्यू करने गए तो हमने सिर्फ 80 shares रीइश्यू किए, जिसमें कि आर के पूरे 40 थे, यानी कि एम के 60 में से सिर्फ 40 इंक्लूडेड थे। हमने कहा ओके, यहां तक तो समझ में आ गया। फिर हम गए इसकी वर्किंग नोट बनाने। वर्किंग नोट बनाने के लिए हमने सबसे पहले प्रोराटा निकाला तो हमें पता चला 600 रुपए हमारे रिफंड में गए हैं। हमने कहा ओके, इसको बैंक में भेज देंगे।
और 2400 और 2000 में प्रोराटा बनाया तो यानी 400 हमारा अमाउंट एडजस्टेड हुआ है, तो 400 इंटू दो कर दिया तो टोटल अमाउंट 800 हो गया, 400 ये हमारे shares हैं। फिर हमने आर के अप्लाइड निकाले, आर के अप्लाइड निकाला तो देखा भैया जी 48 shares आ रहा है। देन उसके बाद 40 उनको अलॉट हो गया तो उसमें तो पैसे पे करने थे, तो एक्सिस जो पे किया वो कितने पे किए, तो 48 माइनस 40 8 इंटू 2, एप्लीकेशन स्टेज की प्राइस 2 रुपए थी तो 16 रुपए उन्होंने एक्स्ट्रा पे कर दिए। देन उसके बाद एक्चुअल पेमेंट जो रिसीव उनसे नहीं हुई वो क्या है, तो हमें वो निकालना पड़ेगा यहां पर। तो भैया जी उनसे हमने अलॉटमेंट में मांगे 40 इंटू 5 यानी 200 रुपए, 16 हमारे पास ऑलरेडी रिसीव थे तो जो एक्चुअल नॉट रिसीव्ड है वो 184 है। बट अलॉटमेंट में क्या एक्चुअल रिसीव है, तो उसके लिए हमने देखा भाई अलॉटमेंट में कितने पैसे चाहिए, तो 2000 इंटू 5 यानी कि 10,000, जिसमें से चार आठ सौ रुपए हमने प्रोराटा पे एडजस्ट किए 400 इंटू 2 करके। फिर जो आर फेल हो गया एक्चुअली में 184 पर, उसको भी माइनस किया तो हमारे पास 9016 आ गया। हमने यहां तक तो चीजें कर ली। फिर इसके बाद हम जाते हैं एंट्री के ऊपर, हमने एक एक करके एंट्री की है, 6000, 6000 में 4000 हमारे पास 2000 इंटू दो शेयर कैपिटल में जाना चाहिए था एप्लीकेशन स्टेज पे, 800 हमारे प्रोराटा है, 1200 हमारा रिफंड है। देन उसके बाद हमारी ड्यू की एंट्री है 3 और 2 के हिसाब से। फिर हमने उसके बाद यहां गए तो यहां पे हमने कैलकुलेशन निकाल ली थी तो वो तो आ गया इजीली। फिर हम फर्स्ट कॉल करेंगे, फर्स्ट कॉल करेंगे तो हमें पता चल गया है कि उस पर 2 लोग फेल हैं। ये यहां से इशू स्टार्ट हुआ था, दो लोग फेल है, एक 40 वाला भी और एक 60 वाला भी। क्वेश्चन ऐसा चल रहा है 40 40 40 40, दिमाग 40 40 40 40 40, सब 40 40 40, और एग्जामिनर कहेगा अरे वाह मार्क्स काटने का मौका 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 मौका, तो यहां हो जाएगी गड़बड़। तो यहां पे आपको ध्यान रखना है कि 40 प्लस 60, 100 शेयर पे फेल हुए हैं वो, ठीक है, तो 57 57 आ गया। देन उसके बाद फिर आता है हमारे पास जो हमने उनका फोरफिट किया, तो 40 के ऊपर चलेगा, 40 के ऊपर चलेगा, 40 के ऊपर चलेगा, तो 96 हमारे पास ऐसा है जो 40 के फोरफिट के बाद रिसीव हुआ है। देन उसके बाद हम आगे बढ़ गए तो उसके बाद first and share second and final call आएगी, जिसमें हमको ध्यान रखना है कि भैया 40 हम खत्म कर चुके हैं तो सिर्फ 1960 से शुरू होगा, तो 39 200, 39 20, 39 20। फिर उस पर भी हमें 60 शेयर से फेल हो गए तो बैंक में उसके भी 60 इंटू दो रुपए, क्योंकि दो रुपए से है तो वो फेल हो जाएगा, तो दो रुपए यानी कि 3800 ही हमें मिले। फिर उनके शेयर फॉरफिट होंगे 60 के बेसिस पे, इसमें फर्स्ट कॉल और सेकंड कॉल पे फेल हुए हैं वो, तो देखिए फर्स्ट कॉल पे 3 रुपए के हिसाब से 180 और सेकंड कॉल पे 120, बाकी सब मिल गया है तो जाएगा फॉरफिट पे। पर ये जो 300 है ये एज पर 60 shares है और हमने रीइश्यू में सिर्फ 40 shares किया है, तो इसका 40 के बेसिस पे निकालना पड़ेगा, तो इंटू 40 डिवाइडेड बाय 60, लो पूरा ही लिख देता हूं मैं, करना पड़ेगा ताकि हमें वो अमाउंट मिल जाए। फिर हमने जब रीइश्यू किया तो हमें पता चला हमने 8 में किया, 2 हमें नहीं मिले, तो ये हमारे लिए फॉरफीचर नॉट रिसीव्ड वाले हैं, ये अमाउंट माइनस होता है जब टोटल फॉरफीचर वाला निकाला जाता है। हमने कहा ओके रख लो इन सबको। फिर हमने कैलकुलेशन की तो 40 शेयर के ऊपर 200 रुपए बनता है और जो हमें पहले 40 शेयर था उसके ऊपर जो मिल रहा था 96, तो टोटल हमें शेयर फॉरफीचर में जो अमाउंट रिसीव हुआ वो 296, जो नहीं हुआ उसको माइनस करते हैं जो कि हमें मिला 160, बाकी 20 का पता नहीं, जब कहानी आएगी तब आएगी। हमारा क्वेश्चन यहीं पे खत्म होता है। तो 136 हमारे कैपिटल रिजर्व में गए। क्या आप समझ गए, बूझे? मुझे उम्मीद है आप कह रहे होंगे हाँ जी हाँ जी हाँ जी। तो शेयर फॉरफीचर की एंट्रीज भी हमने खत्म कर ली। एक तरीके से काफी बड़ा चैप्टर जो शेयर कैपिटल का था वो हमने कंप्लीट कर लिया है। अब बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं। हो सकता है भाई कोई क्वेश्चन कहते हैं एप्लीकेशन पे भी प्रीमियम है, यहां भी प्रीमियम है, वहां भी प्रीमियम है, तो बस प्रीमियम प्रीमियम वर्ड जुड़ेगा। कॉन्सेप्चुअली हम सब कुछ कर चुके हैं। मैंने टेबल फॉर्मेट से भी आपको एक क्वेश्चन करा दिया था ताकि आपको हर चीज बने। अब कुछ लैंग्वेज का इशू होगा, वो इंग्लिश की वजह से भी होता है, तो जितने ज्यादा इलस्ट्रेशंस आप करेंगे उतना अच्छा बनेगा। नहीं होगा तो आप मुझे रिप्लाई कीजिएगा, मैं आपका जवाब दूंगा ही। फिर हम नए शहर में नए जंगल में मिलेंगे जिसका नाम है इशू ऑफ डिबेंचर। और जैसा हमने कहा था हम आपके साथ हैं, हमेशा ही रहेंगे और आपके लिए क्लासेस लेकर आ रहे हैं। बस बने रहिए, देखते रहिए, जितना अच्छा प्रैक्टिस करेंगे उतने अच्छे मार्क्स भी आप जरूर पाएंगे। और मेरी गुड विशेष तो आपके साथ हैं ही। फिर जो लास्ट में हमें कहना होता है, क्या कहना होता है? Thank you. आपका रिस्पॉन्स मिलता है, काफी अच्छा लगता है। हालांकि ये तो सबको ही अच्छा लगता है। आपको कोई डाउट हो तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिए। Now have smiles, spread smiles, because this is our motto. ये है मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज। और क्यों मुस्कुराना है? Because this is the biggest gift you can give to your loved ones. फिर यहां पे मैं कहूंगा टाटा बाय बाय।